दोस्तो MS Office Microsoft का एक complete package है जिसमें MS Word, PowerPoint, MS Excel, MS Outlook, MS Publisher जैसे सारे topic आपको इस वीडियो में clear होने वाले हैं ये बहुत ही powerful वीडियो होने वाला है दोस्तों अगर आप घर बैठे MS Office का complete package सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है नमस्कार दोस्तों मैं अभिमेनी भरद्वाज आपका स्वाइद करता हूँ MyBigGateSmart क्लास में इस चैनल पर मैं आपके लेकर आता हूँ अगर आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे हैं वर्ड, एक्सल, पावरपेंट और अधर टेक्नलोजी के तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सभी के लिंक दिये हैं वहां से जाके आप देख सकते हैं बिना देर किये हम शुरू करते हैं हमने टॉपिक को तो आप देख सकते हैं हमारे सामने जो एक्सल है हमने ओपिन कर ली है अब चूंकि ये वीडियो बिगनर्स से लेकर एडवांस यूजर्स के लिए मैंने यहाँ पर बनाया है तो जो एडवांस यूजर हैं एक्सल को जानते हैं थोड़ा सा धहरे रखें आगे उनके भी काम की चीज़ें आने वाली हैं शुरू से इसलिए बता रहा हूँ कि मैंने वीडियो के शुरू में ही आपको बताया था कि ये जो वीडियो का जो लेक्शर हो लमबा होने वाला है आराम से बैठी है ये क्लास आपके बहुत काम आने वाली है तो थोड़ा से बिगनर्स के तो आप असल में कॉलम को selective करें और आप 13 को selective करेंगे तब एक रो को सेलेक्lled करेंगे और रोर कॉलम जहँदक nis falar मिलते हैं जैसे अगर डी को और फाइब को मिला दिया जाए तो यहां पर यह जो इनका संगम होगा यह असल में एक cell बनाता है और इस cell का नाम इन दोनो raw और column को मिला कर रखा जाता है और यह कहाँ पर आपको दिखाए देगा यह यहाँ पर आपको दिखाए देगा देगे D5 दिखाए दे रहा है अब यहाँ किसी और पर क्लिक करूँगा तो दिखे C5 दिखाए देगा अगर और दूसरे किसी cell पर क्लिक करूँगा तो E3 दिखाए देगा और जो पहला cell उसका नाम A1 होता है तो यहाँ पर यह simple method है कि यहाँ पर जो Excel में आपको यह जितने भी brackets दिख रहे हैं यह असल में cell है और यह cell में ही हम सारे database feed करते हैं cell को ही आपस में हम calculate करते हैं cell के अंदर कोई भी figure लिखी हो से हमां कोई लिना देना नहीं होता है हमारे पास एक formula होता है जिस formula में हम cell का नाम enter कराते हैं और वहीं से वो सारी calculation होती है तो यह बहुत basic चीज है जो Excel की मैं आपको समझाने जा रहा हूँ यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा एक formula बार यहाँ पर आप जो भी चीज टाइब करेंगे cell में वो साथ के साथ आपको यहाँ भी दिखाई देती जाएगी और एक चीज और भी है कि अगर किसी cell में आप formula लगाते हैं तो यहाँ पर आपको जो formula है जो calculation आई है जो answer आया है वो display होगा लेकिन जब click करेंगे तो formula आपको यहाँ पर display होगा एक चोटा सा उधारन में आपको दिखा देता हूँ जैसे हमने 25 और 25 को जोड़ा यहाँ पर हमने लगाया बराबर करेंशान और इन दोनों को हमने प्लस कर दिया अब देखें जैसे मैं आपको बता रहा है कि हम cell से cell को जोड़ते हैं ना कि number से number को तो यहाँ पर आप देख रहा है मैंने c1 के साथ में c2 को प्लस किया है ना कि 25 के साथ में 25 को तो यह अगर आप शुरुआत कर रहे हैं तो आपको यह ध्यान में रखना चाहिए तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने formula लिख दिया है रिजल्ट दिखाई देता है लेकिन उस result में formula कौन सा इस्तमाल किया गया है वो यहाँ पर दिखाई देता है formula बार में तो यह बहुत simple है यह आपको समझना चाहिए अब यहाँ पर अगर किसी cell की आपको width घटानी बढ़ानी है तो आप यहाँ पर बीच में ले जाएए उसको यह देखिए यह इसकी width बढ़ा दी हमने अगर height बढ़ानी है तो आपको यहाँ पर row पर जाना होगा और आप जाके वहाँ से height बढ़ा सकते हैं एक साथ में अगर घटाना बढ़ाना हो तो सभी को select कर लीजे और कहीं से भी आप किसी को भी पकड़की खीचेंगे तो आप एक साथ में भी कर पाएंगे तो यह बहुत simple है इसके बाद पर यहाँ पर आगे आपको जो पूरी menu दिखाई दे रही है इसे अलग-लग चीज़े हम कर सकते हैं formatting change कर सकते हैं अपने cell की अब देखिए अगर आपने MS Word चलाया होगा basic चीज़ें चलाई होगी तो आपको पता होगा कि यह font है, यह font size है यहाँ से आप किसी भी cell के अंदर लिखे हुए किसी भी text का size बढ़ा सकते हैं यह font आप increase कर सकते हैं यहाँ से आप font की style को बदल सकते हैं याँ अगर आपको English का कोई भी font चाहिए Hindi का कोई भी font चाहिए तो आप यहाँ से ले सकते हैं यह bold detail का underline है बहुत basic चीज़ है computer में अगर आप computer चला रहे हो तो यह आपको पता ही होगा इसमें चीज़ों को मैं इसमें इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि यह बहुत basic है बहुत सारे लोग जानते हैं क्लिक करके आप पता लगा सकते हैं कि यह bold होगा बहुत basic है यहाँ पर मैं आपको कुछ खास चीज़े बताऊँगा जिनको आपको पता होना चाहिए अगर आप एक Excel चलाना सीख रहे है तो यहाँ पर हम इसके बाद alignment पर जाएंगे क्योंकि alignment में यहाँ पर कुछ अलग चीज़ें दी गई है तो मैं इसके लिए थोड़ा सा column को बढ़ा कर लेता हूँ यहाँ पर आप देखिए अभी जो हमारा alignment है वो दिया गया है bottom alien पर तो हमारा जो text है वो bottom पर है और right में रखा हुआ है अगर यहाँ से आप इसे center करेंगे तो यह center में पहुंच जाएगा लेकिन रहेगा अभी भी right में और अगर इसे top करेंगे तो यह top में पहुंच जाएगा लेकिन रहेगा अभी भी right में अगर आपको ऐसा कुछ formatting करनी हो तो आप यहां से इन तीनों का इस्तमाल करके कर सकते हैं, बिल्कुल center में रखने के लिए दोनों जो alignment है उनको center में रख लीजिए, अब बहुत सारे लोग Excel में लेके आते हैंगे, text को गुमाते कैसे हैं, rotate कैसे कराते हैं, उप्षिन यहां पर पर click करेंगे, तो आपको format cell के सारे option यहां पर मिल जाएंगे, और यहां पर एक आपको animated button भी मिल जाएगा, जैसे आप इसे lever को उपर नीचे करेंगे, उसी direction में जो आपका text है, वो घूम जाएगा, तो यह बहुत simple चीज़ है, अब इसके आगे वाला जो option है, वो आता है merge और center का, जहां पर हम दो cells को मिलाकर एक cell बना देते हैं, और वो cell के अंदर लेके data को merge भी कर देता है, और साथ में center भी कर देता है, वो कैसे करता है, मैं यहां से इसको खीच के 2 cells में ले जाता हूँ, अब आप देखिए, यहां पर जो 25 लिखा है, चलिए दोबार इसको ठी कर देते हैं, तो यहां पर हम इसे angle को ठीक करेंगे, इसको ले आएंगे center में, ok कर देंगे, तो अब मालनीचे यह जो 25 लिखा हुआ है, यह दोनो cells को हमें merge कराना है, तो कैसे कराएंगे, बस select करेंगे, और यहां पर merge or center का जो button है, उस पर click कर देंगे, तो आप हुगा क्या कि इन दोनो cells के ऊपर एक cell बन गया, और यह आप कैसे भी बना सकते हो, आप 10 cell को एक साथ select कर सकते हो, 20 cell को select कर सकते हो, column में अगर आपको select करना है, column select कर सकते हो, अगर row को select करना है, तो row को भी कर सकते हो, यहां से इस तरह से आपको यह select करना है, merge or center पर click करना है, आप देख जो भवी एरिया सलेक्ट किया होगा उसके कॉर्रम बोटर लगते हो तो क्या होगा यहां niche बॉर्डर आएगा क्लिक किया नी ख़ें वडिवी 1-ナहीं अगे इसके लिए क्या करना होगा उसके मुझे आ को सलेक्ट करना होगा ऑल बटर को तो जैसे आप all water select करो कि तो आप देखो जितना area हमने select किया था वो सारे area में lines आ गई हैं और एच्छे से border बन गया है तो ये border की आप थोड़ी सी practice कर लीजे इसको select दीजे अलग-लग cells को और ये सारे border आप लगा के देखिए ये बहुत simple है बच्चों वाला काम है बड़े आराम से कर सकते हो अब जो बड़ों वाला काम है वो थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ तो हम बात करने वाले हैं यहाँ पर number formatting की देखिए जब एक्सल में हम जब data feed करते हैं तो एक्सल को ये बताना ज़रूरी होता है कि भई हम data feed क्या कर रहे हैं हम रुपे लिख रहे हैं हम time लिख रहे हैं म अकरण ऐख़् सैल में ये ましょう पेहंचानने का कैसे तो वो जो सारा पेहंचानने का काम है वो यहां पेहां से होता है number formatting से मानिए ये 26 लिखा है यह क्या है, एक number है, रुपए है, date है, time है, क्या चीज़ है, percentage है, तो यह Excel को कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पर आप देखेंगे अलग लग तरह की आपको number formatting मिल जाएगी, जिसमें journal, जिसमें आप अभी काम कर रहे हैं, यहाँ पर कोई specific formatting नहीं दी गई होती है, उसके बाद म है, वो है number formatting, जब इस पर click कर देंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर dot लगकर, जो decimal places हैं, वो आ जाएंगे, और इनको भी घटाना बढ़ाना बहुत आसान है, आपने मालीजी किसी cell में numbering formatting लगा रखी है, और यह decimal places आपको घटाने हैं या बढ़ाने हैं, तो यहाँ पर अगली formatting currency की दी गई है, तो यहाँ पर जैसे आप click करेंगे, तो सबसे बड़ी बात यह है, यहाँ पर आपका currency का जो logo है, जो symbol है, वो आ जाएगा, अब आप कहेंगे कि यहाँ पर रुपएगा नहीं चाहिए, हम एकर dollar का चाहिए, तो यहाँ पर यह चोटा सा arrow बना है, इ जीजे, और यहाँ पर आपको मिल जाएगा वो symbol, अब आप जैसे इस पर click करेंगे, यहाँ पर आपको पूरी अंतरराष्टी है, जो भी symbols है, वो सारे दिख जाएगे, मैंने यहाँ पर रुपएगा select कर रखा है, आप जो भी select करेंगे, वो symbol आपके Excel के जो भी currency formatting है, मैंने पिछले एक वीडियो में बताया था, आप जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट का जो option है, मैं नीचे, जो पूरी प्लेलिस्ट है Excel की वो मैं डाल दूँगा, मैंने 200 से 200 के लगबग वीडियो Excel के उपर यहाँ पर upload किये हैं, तो उन में को आप जाके देख सकते हैं, व अगर आप इसे select नहीं करेंगे, तो आपकी जो calculation है वो गडबड हो सकती है, time को अगर आप select करेंगे, तो यह cell को time मानेगा, उसके बाद में percentage का number आजाता है, percentage में convert कर देंगे, तो यह इसको percentage मागेगा, percentage का भी मैं आपको बता चुका हूँ कि कहां पर हमें सीदे सीदे जहा आप 5 किया और enter कर दिया, आप देखे 25 का 5% यहाँ पर आ गया है, तो percentage में हम किसी cell को अगर convert करते हैं, तो उसे हम आसाली से percentage निकाल सकते हैं, यहाँ पर आपको मिल जाता है conditional formatting का option, इस से आप कोई भी condition आपकी हो, आप cell को पहचानने के लिए इसका इसका इस्तमाल करते हैं कि भाईया अगर बड़े numbers हैं तो उनको कैसे पहचानेंगे, अगर छोटे number हमें दिये गए हैं, अगर हमारे database बहुत बड़ा है, यह उस condition में वहाँ पर लगाये जाते हैं, कोई भी condition अगर आप देदेंगे, वहाँ पर rule set कर देंगे, तो आप इसको वहाँ से पता लगा सक कम हैं, वो display मुझे कर दे, तो यहाँ पर जाना है, आपको 15 से कम बाले देखने हैं, तो less than पर click करना होगा, और यहाँ पर आपको सिर्फ 15 डाल देना है, तो आप देखें, 15 से कम बाले जितने भी number होंगे आपको यहाँ पर तुरंट से display हो जाएंगे, और अगर और बी किस से हटा देता हूँ, अब आगे आपको कुछ और भी interesting चीजे में बताने वाला हूँ, आगे वीडियो जरूर देखते रही है, पेसे special को समझाने के लिए हमने यहाँ पर एक छोटी सी table बनाई है, जिसमें हमने कुछ text type किया है, और कुछ numbers type की है, यहाँ पर हमने formula लगाया ह साथ में हमने cells को formatting भी दी है, अब इस पर हमें एक border और लगा देते हैं, ताकि आप अच्छे से समझ जाएं इसको, तो यह देखिए हमने काफी सारी चीजें हमने इस table में की है, और हम समझते है paste special होता क्या है, सबसे पहले हम इस पूरी table को select किया और उसके बाद control CCS को copy कर अब इसको सीधे सीधे पेस्ट करेंगे तो यह जो टेवल है वो जॉंकितियों नीचे आ जाएगी और यहां पर वो सभी फर्मिले और सभी फर्मेटिंग जैसी थी वैसी पेस्ट हो जाएगी, तो यह तो था simple इसको paste करना, अब इसके लावा इसमें से कुछ अलग अलग च जो बॉर्डर था वो भी पेस्ट हो गया, जो फर्मेटिंग थी वो भी पेस्ट हो गई, colors थे, background colors थे, वो सारी चीज़ें जो कि लिए पेस्ट हो गई, तो यह जो दूसरा option है, formulas का, यहां पर यह cable इस table से formula लेगा, आपका text लेगा, number लेगा, जो फर्मेटिंग है वो उसको पेस्ट नहीं करेगा, फर्मेटिंग से मतलब आप समझते हैं, जो text का color होता है, जो text की background होती है, और यह जो border है, यह सारी चीज़ें फर्मेटिंग में आती हैं, और इसको छोड़कर बागी सारी चीज़ें मचती हैं, वो है यहां पर लिखा हुआ text, और यह जो number लिखे है और जो formula लगा है, तो जब आप इसे tick करके यहां पर paste करेंगे, तो वही सारी चीज़ें paste होंगी, आपके जो number है, जो text लिखा था वो आ गया, और जो formula लगे थे, वो यहां पर paste हो गए, इसके बाद में एक option और है, हम इसको यहां पर paste करते हैं, आप देखेंगे, यह जो option ह आप कहीं कहीं ऐसा होता है, जो आप यहा पर जो digit निकाले हैं, वो हमने formula लगा कर निकाले हैं, जैसे हम ने यह जो sum किया था, वो यहां पर sum निकाल रखा है, तो यहां पर हमने यह सभी cells हैं, वो sum करके लिए रखे हैं, अगर आप इसे simple copy करके कहीं पर paste करेंगे, तो वो वह value उठानी है तो आप इसे select करेंगे और copy करेंगे और इसके बाद में यहाँ पर paste special पर जाएंगे और यहाँ से ले लेंगे इसको value जब आप इसे paste करेंगे तो वह इस formula में से value को उठा लेगा तो एक बहुत का का formula है कई जगे इसकी ज़रूरत होती है value को copy करने की तो आप यहाँ से value ले सकते हैं पूरी table को भी अगर आप उठा के लेंगे तो वहाँ से formula copy नहीं होंगे केबल जो paste की जाएगी वह value paste की जाएगी अब देखें यहाँ पर कहीं भी formula नहीं आया है जो value थी वह paste हुई है इसके बाद में paste special में एक चीज और आती है इसको दबारा से copy कर लेते है पेसे special पर जाते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे formats अब formats क्या है उसको हम थोड़ा स अब हमें यही same format यहाँ पर लेनी है तो आपको simple इसे copy करना है किसी भी रह को आप copy कर लीजिए और यहाँ पर आप चाहिए बीच वाली रह पर हमें यह जो इस जैसी रह है वह यह बीच वाली रह करनी है लेकिन अगर आप इसे simple paste करेंगे तो क्या होगा इसके साथ में data और सिर्फ इसका format तो यहाँ पर हम इसको copy करेंगे और यहाँ जो बीच वाला जो Thursday है उस पर ले जाकर इसको paste special करेंगे और यहाँ से इसको हम select करेंगे format को और जब इसे paste करेंगे तो सिर्फ जो format है वो वहाँ पर जाके paste होगी ना के उसका data आप एक बार और दुबारा से data paste नहीं हुआ है हो सकता है आपने इसमें conditional formatting भी कहीं पर लगाई हो conditional formatting क्या होती है मैं आपको एक बार चोटा सा उधारन दे के समझा देता हूं यहाँ पर हमने conditional formatting के लिए लगाया है कि duplicate value को highlight करें तो यहाँ पर इस रो में हमने conditional formatting लगा दी है और यहाँ पर duplicate value हमने 27 लिग तो यहाँ पर duplicate value को highlight कर रहा है अब यही जो conditional formatting है या आपको किसी और row में लगानी है या किसी और column में लगानी है तो आप simple इसे copy कीजिए और वहाँ पर जाकर paste special पर जाएए और यहाँ से format को select कर लीजिए तो conditional formatting भी आप इस तरीके से paste कर सकते हैं अब इसमें भी conditional formatting apply होगे और जो duplicate value है वो भी highlight होने लग जाएगी तो इस तरीके से format और conditional format दौनों को copy कर सकते हैं यह एक बहुत अच्छा तरीका है इसके बाद में आता है comments कोंपी करने का आप किसी cell के लिए आपने को comment लिखा है यहाँ पर insert comment का option है यहाँ पर आप किसी cell के लिए कोई भी comment लिख सक जब आप इसे paste करेंगे तो केवल जो comments है वो copy होगे ना data copy होगा ना format copy होगी केवल जो comment है वो यहाँ पर copy हो जाएगे तो आप देखिए इस तरीके से यह comment copy हो गया अब अगला option यहाँ पर दिया गया है validation का validation के बारे में हम आपको पहले बता चुके हैं कि data validation में किसी भी raw क हो जाता है कि उससे बाहर कोई भी कुछ नहीं कर सकता तो यहाँ पर हम छोटा सा data validation लगा के देख लेते हैं हम जाते है data पर और यहाँ पर हम जाते है data validation पर एक criteria fix कर देते हैं हम यहाँ पर के जो whole number है वो या तो 20 minimum होगा और maximum 30 होगा maximum और minimum से अगर उपर जाता है इसको setting में जाते हैं और error alert के लिए हम यहाँ पर type कर देते हैं यह गलत है इसे यहाँ से ok कर देते हैं और आप यहाँ पर कुछ भी type करेंगे यहाँ आप 20 से कम कोई अंक type करेंगे तो यह आपको alert देगा और 20 से ज्यादा का कोई digit type करेंगे तो आप delete करते हैंगे तो यहाँ पर error नहीं आएगा अब इस validation को आप किसी और cell में paste करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं आप data validation नहीं लगाना होगा इसको यहाँ से paste special कीजिए validation पर जाएए और ok कर दीजिए अब यहाँ पर भी validation apply हो गया है आप 31 लिखेंगे तो यहाँ पर error आ इस पर आप कर सकते हैं तो वह formula है paste special जी हाँ बिना कोई formula type किए आप यहाँ पर काफी सारी चीज़ें कर सकते हैं तो हम यहाँ पर एक छोटा सा number हम लिख लेते हैं हम यहाँ पर दो type कर लिया है यहां से यह जो सारे numbers लिखे हुए हैं हम चाहते हैं कि उनमें यह जो दो number है यह add हो जाए तो paste special से इसे add के से करते हैं यहां से copy कर लीजिए simple यहां पर जाकर से paste special कीजिए और यहां पर आपको नीचे दिखाई देंगे कुछ चार option आप add पर अगर click करेंगे तो यह जो 2 है आप देखिए 25 और 2 को जोड़ना है तो आप add पर click कर दीजिए और इसे ok कर आप देखेंगे 25 में वो जो 2 लिखा हुआ था वो जुड़ गया है इसी तरीके से अगर आप इसको multiply करना चाहते हैं तो paste special कीजिए और यहां से आप देखेंगे आपको multiply का भी option दिखाई देगा यह जो raw है पूरी और यहां जो number लिखे हूँ है आप इने 2 से multiply करना चाहते हैं simple multiply को select कीजिए और इसे okay कर दीजिए आप देखेंगे यह जो raw थी वो इससे multiply हो गई यह लेकिन इसके लिए आप copy करना होगा यह ध्यान रखिएगा आप दोबारा से हम एक बार कॉंपी करके दिखा देते हैं data को कॉंपी कर लेते हैं एक बार कॉंपी और यहां पर हम द का option को select करेंगे और यह आप देखेंगे कि यह जो raw है वो दो से divide हो गई है अगर quickly आपको कोई गुणा भाग करना है तो आप paste special का इस्तिमाल कर सकते हैं इसके बाद एक option और आता है कि यह संडे मंडे हैं यह उपर से लेके नीचे तक लिखे हुए हैं यानि यह column में लिखे कि अपको इसको उपर paste करना हो तो क्या करेंगे इसको यहां से copy करेंगे और इसके उपर जाएंगे यहां पर paste special करेंगे और यहां पर आप देखेंगे transpose का option आपको मिलेगा इसको okay कर दीजिए आप देखेंगे संडे मंडे हैं वो आपके उपर वाले रो में आ गए है अब एक option और मैं आपको paste special का पता देता हूँ कभी-कभी यह जो table है वो हमें दूसरी sheet पर ले जाने के ज़रूरत होती है लेकिन वहाँ पर एक परिशानी हमें आती है आप देखिए कि हमने यहाँ पर कुछ जो column width है उनको अपने हिसाब से set किया हुआ है लेकिन जब इस table को हम दूसरी sheet पर paste करते हैं तो होता क्या है जो column width है वो by default जो Excel की दरफ से दी गई होती है वो set हो जाती है और फिर दुबारा से हमें ऐसे set करना होता है लेकिन इसको करने का एक बहुत आसान तरीका है इसको copy कर लीजिए और इसको यहाँ पर paste कर दीजिए जब आप इसे paste करेंगे तो आपको यहाँ पर जो column width एकसल की दरफ से दी गई है वो by default मिल जाएगी उसके बाद आप इसको दुबारा से copy कीजिए और यहाँ पर इसको right click करके paste special पर जाएए और यह column width यहाँ पर दिये गए है इसको select करके इसे ok कर दीजिए आप देखेंगे जो column width आपके इस table की दी वो same आपके दूसरी table पर आपने आप आ गई है तो excel में print निकालने के लिए यहाँ पर हमने एक दो sheet बनाई है जिससे हम आपको समझा सकें तो यहां मारे पाद एक sheet है और excel में जब आप print निकालने जाएंगे तो सबसे पहले आपको समझना होगा print area क्योंकि excel में कोई भी sheet की कहीं कोई ending नहीं होती है जब आप preview में देखेंगे तब आपको यहां पर page दिखाई देगा लेकिन जब आप sheet पर देखेंगे तो आपको कोई भी ending दिखाई नहीं देगी तो आप print preview देख सकते हैं कि आपने जो matter type किया है वो आपके page पर कहां आएगा लेकिन अगर आपका matter इससे भी बड़ा है यहां पर हमने एक छोटी सी file देगार की है तो आप कैसे देख पाएंगे वो कितने page हो में आएगा और कहां आ रहा है तो आपको यहां पर बीच में हलकी dotted line दिखा ही दे रही होगी यही line Excel की sheet पर आपके page को divide करती है यानि कि इस border के अंदर हम इसको थोड़ा सा चोटा कर लेते हैं आप देखेंगे यहां पर यह जो border है यह एक page है यह दूसरा page है यह तीसरा page है और यह चोथा page है तो इन सभी page को अलग-लग देखने के layout view जब आप इस पर click करेंगे तो आपके सभी page इस तरह से आपको अलग-लग दिखाई देने लग जाएंगे देखें बिलकुल MS Word की तरह है जैसे MS Word में pages दिखाई देते हैं उसी तरीके से यहां पर दिखाई देने लग जाएंगे आप अपने taskbar से भी page layout view और page break view को अलग-ल तो सबसे best normal sheet पर काम करना है अगर आप normal sheet पर काम करते हैं और preview चेक करके dotted line के साफ से चेक कर लेते हैं कि मेरा matter एक page पर है या दो page पर है तो आप यहां पर दिखा देगा यह जो आपको dotted line दिखाई दे रही है यह जो dotted line है यह इस समय जो page setup में यहां पर page size लगा हुआ है वो कि आप यहां पर देखेंगे इस समय जो dotted line है वो 47 नमर वाली cell पर है अभी हमने यहां से page size को change किया और A4 लगा दिया तो आप देखेंगे वो 50 पर पहुँच गई और अगर हमें से legal कर देंगे तो यह और नीचे किसक जाएगी यहां पर आजाएगी 61 पर तो इस तरीके से यह जो page पर dotted line है यानि कि जो आपका print area है वो घटता बढ़ता रहता है अब यहां पर एक चीज और आप सोच लीजिए कि यह जो dotted line है यह margin को छोड़ने के बाद में है यानि कि जब आप print निका लेंगे तो जो matter है वो margin के साथ में ही निकलेगा इस dotted line के अंदर जो भी matter होग वो पूरा आपके page पर आ जाएगा इसके अलावा margin भी इन्होंने जोड रखा है तो यह तो तरीका था आपके print area को पहचानने का अब print area आप अपने इसाब से manually भी set कर सकते हैं manually print area set करने के लिए आपको जितना भी आपने matter type किया है और आप चाहते हैं कि उस matter के अलावा और कोई matter page से print हो ना यानि कि अभी हमें stable को copy कर लेते हैं और copy करके इसको दो जगए paste कर लेते हैं हमने इसको एक line छोड़के यहां पर paste किया तो यह matter यहां भी है और यहां भी है और यह दूसरे sheet पर भी जा रहा है लेकिन हम चाहते हैं कि हमने यह पहली table बनाई है वही केवल print निकले तो आप इसको select कर लीजिए और आप जाएंगे यहां से page layout option पर और यहां पर आपको दिख़ए यह देगा print area का option print area में यहां पर set print area का option आएगा और जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो बाकी सारी dotted line है वह गयब हो जाएंगी और आपके जो matter आपने select किया था केवल उस पर एक dotted line आ जाएगी इसका आर्थ यह है कि आप जबी भी print निकालेंगे तो केवल यही print निकलेगा जो आपने भी select किया था बाकी कुछ भी print नहीं होगा आप देखें अब इसको preview में भी देखेंगे तो केवल यही print आएगा और जो हमने और भी matter पेज पर लिया हुआ है जो table बनाई है वो print नहीं होगी इसको हटाने के लिए आपको सिर्फ इतना करना है print area पर जाना है और clear print area कर देना है और अगर इसी print area में आपको और भी चीज़ें जोडनी है तो आपको simple इतना करना है कि आपको दूसरी जगे को भी select करना है और add to print area का option select कर लेना है इससे क्या होगा कि यह table और यह table print होगी यह दूसरे page पर आगे देखे अपने आप और बाकी कुछ भी print नहीं होगा बाकी कुछ भी से मतलब यह है कि अभी हम इस पर और cell और column बना देते हैं यहाँ पर देखिए अब हमने सभी जगे border बना दिया लेकर आप देखेंगे कि print में केवल यही दो table आएंगी अगर यह print यह हमने जो table बना रखी है वो पूरी आपको दिखाई देने लगी तो यह तरीका है print area को select करने का print area select करने से आप केवल दो columns का भी print निकाल सकते हैं देखिए यहाँ पर हमने set print area कर दिया और केवल दो column का भी आप print निकाल सकते हैं अब बात करें कि हमारी table काफी बड़ी है और यह हमें केवल एक ही page पर निकालनी है यानि यह दौनों जो table है यह हमारे page से बाहर जा रहा है यह जो matter है यह page से बाहर जा रहा है लेकिन यह हमें एक ही page पर print करना है कैसे भी करके तो बहुत सारे user क्या करते हैं कि इसको table को छोटा करने लगते है size को छोटा बड़ा करक अगर column और भी जादा हो तो परिशानी हो जाएगी तो इसके लिए एक सबसे best idea है कि आप page preview पर जाएए page setup पर click कीजिए और यहाँ पर आपको एक option दिखाए देगा scaling का scaling में आपको सिर्फ इतना करना है कि यह जो fit to वाला option है इसको select करना है तो जब fit to आप select करेंगे तो दोनों में आपको one और one भड़ देना है यहने कि tail और wide में आपको one भड़ देना है तो इससे क्या होगा कि आपका जो पूरा matter है वो सिकोड़ कर अपने आप एक ही page पर आजाएगा आप देखिए कितना भी लंबा चोड़ आपका matter हो वो एक page पर अपने आप set हो जाएगा आपको कोई column खिसका नहीं जरूद नहीं है वो जो font size है जो table है वो अपने आप adjust होकर आपके एक single page पर आ जाएगी तो एक बहुत कामियाब option है आप इससे आपका जो matter है वो चाहे sheet के बहार हो चाहे sheet के अंदर हो अगर आपको एक ही sheet पर आपको print करना है तो आप इस fit2 option का इस्तमाल करें इससे आप एक ही sheet पर print कर सकते हैं वो इससे अपने आप adjust करके उसने 42% जो है adjust कर दिया उसको आपका एक page पर आ गया ये था आपका matter को लेकिन यहाँ पर पेज तो है नहीं तो हम page निकालेंगे कैसे कि हमें कौन से page का print निकालना है कौन से का नहीं तो ये जो page layout view है वो इसी काम के लिए है कि ये आपके matter को बता देगा कि आपका matter एक page पर है या दो page पर है अभी फिलाल हमने इसको श्रिंक कर रखा है नहीं 42% हम इसको less कर रखा है अब इसे हम 100% कर लेते हैं तब आपको मैं कुछ दिखा पाता हूं इसको 100% कर लेते हैं यहां से हमारा matter 100% हो गया हम इसको देखते हैं page layout view में जाके तो आप यहाँ पर देखेंगे ये page number 2 है और यह page number 1 है जब आप इसको click करेंगे page पर तो आपको यहाँ पर page number अपने आप दिखाए देगा यह देखें यहाँ पर click करने के बाद यह नहीं दिखा रहा है क्योंकि यहाँ कोई matter नहीं है जिन pages पर matter है वहाँ पर page 1 और page 2 लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं जो आपका task bar है वहाँ पर आपको page number वह दिखाएगा तो आम मालीजे कि हमको page number 2 का print निकालना है इसको थोड़ा सा हम zoom in कर लेते हैं तो हम page number 2 का print निकालना है यानि कि इस वाली sheet का तो आपको सिर्फ page number 2 type हाँ पर करना होगा हम print करते हैं इसको और print करने पर हम यहाँ पर page 2 from 2 तो क्या होगा कि cable page number sorry sheet number 2 का print out निकलेगा sheet number 2 से पहले का कोई print out नहीं आएगा सिर्फ sheet number 2 का print out आएगा अगर आप all पर click कर देंगे तो आपकी जो worksheet है उस worksheet का print out आजागा लेकिन आपको एक चीज और भी ध्यान रखनी होगी कि यहाँ पर जो sheet आप select कर रहे हैं वो active sheet हो याईनि कि जिस पर आप काम कर रहे हैं जो sheet खुली होगी है इसके बाद यहाँ पर एक option और भी है selection का अब यह selection का option भी बहुत अच्छा है यहाँ पर आपको करना क्या है कि आप अभी हम दुआरा से normal view कर लेते हैं यहाँ पर हमें निकालना है केवल in cells का print out यानि 17 से लेके 24 तक के जितने लोग हैं या 1 से लेके 7 तक के जितने लोग हैं केवल in cells का print out निकालना है तो आप in cells को select करेंगे print पर जाएंगे और यहाँ पर all पर click करते हूँ आप selection पर भी टिक लगा देंगे इससे क्या होगा केवल ये जो आपने cells select की है इनी का print out निकलेगा आप preview में देख सकते हैं यहाँ पर किसी और चीज़ का print out नहीं आएगा तो एक बाद फिर से करके देख लेते हैं यहाँ पर all लगाएंगे print range में और यहाँ पर करेंगे selection ठीक है अब यहाँ पर जब आप selection कर देंगे तो केवल इनी cells का print out निकाला जाएगा इसके बाद यहाँ पर एक और option है entire workbook तो जब आप entire workbook को select कर लेंगे तो जो आपकी पूरी workbook है उसका print out दे दिया जाएगा यहाँ पर workbook में आपको यह धियान रखना होगा कि जितनी भी sheet है sheet number 1 पर जो भी matter होगा sheet number 2 पर जो matter होगा वो सभी print out आ जाएगा इसका एक बाद हम preview देख लेते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर कुल 9 pages का print out निकाला जाएगा और 9 pages किस तरीके से नों ने बनाए है तो यह जो पहला हमारी sheet है यह जो matter है वो हमारे पहली sheet पर type है और इसके बाद में यह जो matter है यह हमारी दूसरी sheet पर type है तो इस तरीके से यह क्या करेगा जो option है यहाँ पर यह entire workbook वाला यह सभी sheet के print out आपको निकाल के देदेगा अब जब आप print निकाल लेंगे यह सारी चीज़े set कर लेंगे तो आपको यहाँ पर एक option दिखाए देगा number of copies तो number of copies को आप यहाँ पर जानते ही है कि आप 1, 2, 3, 4 करके कितने भी इसके नीचे का option है यह option क्या करता है अगर आप इस पर tick नहीं लगाते है तो क्या करेगा कि यह पहले page की आपने जितनी भी copy यहाँ दी है जैसे 3 हैं और हमारे पास page 2 हैं तो पहले page की 3 copy यह निकालेगा फिर उसके बाद एक से लेकर 10 page यह निकालेगा फिर तीसरी बार में एक से लेकर 10 page यह निकालेगा तो यह option अगर आप के पास अलग अलग तरह के page हैं और आप उनको एक set बनाना चाहते हैं उनका तो इस option का आप इस्तमाल करें ज्यादा copy यह निकालने के लिए चुकि बाद में भी आपको set बनाने पड़ेंगे तो यह अपने आप उनके set बना गए आपको print देदेगा तो एक बहतरीन option है इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि यह page setup का option है page setup में यहाँ पर margin दिया होगा है आप अपने इसाब से page आपके पास A4 है legal है इसके बाद में कितना margin चोड़ना चाते है margin क्या होता है कि margin चारों तरफ का border होता है जिस पर print नहीं निकलता है तो सबसे better है कि आप normal margin का इस्तमाल करें इसके बाद में orientation का option आता है यहाँ पर portrait और landscape portrait माने है खड़ा page और landscape माने है आड़ा page तो आप printer में तो आप एक ही तरीके से page लगाते हैं लेकिन यहाँ पर अगर आप इसको set up कर लेंगे तो वह अपने आप इसको set कर लेगा इसके बाद यहाँ पर option आता है size का तो market में अभी किवाद 2 size के page जादा अर एवेलेबल होते है A4 का और legal का print area के बारे में हमने आपको बता ही दिया है तो आप print area को बड़े आराम से set कर सकते हैं तो excel में जिदनी भी तरीके से print निकाले जा सकते थे हमने सभी print के option आपको बता दिये है तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं हमारे पास एक sheet है जिसमें के कुछ students के नाम है उनके कुछ paper हुए है word, excel, powerpoint, internet, photoshop के और इस sheet में हम आपको बताने वाले है excel के art most useful formula जो की हमेशा प्रयोग में आते रहते हैं जिसमें की sum है, percentage है, sum if है, count है, we look up है average है, if है, count if है सबसे पहला formula है sum का तो sum आप दू तरीके से कर सकते हैं पहला option है यहाँ पर auto sum का इस button पर आप click कीजिए तो यह already आपके सारे cells को select कर लेगा जो भी आपके vertically या or vertically होंगे लेकिन auto sum में भी आप manually select कर सकते हैं तो इस तरीके साब manually select कर लीजिए क्योंकि यह जो total वाला column है यह हमें नहीं लेना है यहाँ पर आप manually select करेंगे और enter करेंगे एक तरीका तो यह हो गया sum करने का अब दूसरा तरीका है आप बराबर कर निशान लगाईए sum type कीजिए bracket लगाईए और सबसे पहले वाले cell का नाम लेकिए यह जो cell है इसका नाम है B5 यहाँ पर B5 type कर दीजिए colon लगाईए और जो last cell है उसका नाम type कर दीजिए तो यह है F5 bracket बंद कीजिए और enter कर दीजिए तो यह दो तरीके से सम्मों हो गया तीसरा तरीका है आप manually भी cell को select कर सकते हैं equal to का निशान लगाईए और cell को select करते जाएए plus दबाईए फिर cell को select कीजिए फिर plus दबाईए यहाँ पर आप कोई भी cell बीच से छोड़ सकते हैं तो मानिए अगर हमको चौथा cell यहाँ पर छोड़ देना है इसका प्रतिशयत हम कैसे निकालेंगे तो प्रतिशयत निकालेंगे जैसे हम copy पर निकालते हैं वही तरीका हम यह अपर अपनाएंगे तो सबसे पहले लगाएंगे हम बराबर का निशान अब जो अंख हमें प्राप्त हुए हम उस cell को select कर लेंगे और star button से हम लगाएंगे हम पर गुणा का निशान इसके बाद यहां से सौसे से गुणा करेंगे और उसके बाद हम लगाएंगे oblique और उसके बाद हमारा total है उसको select कर लेंगे और enter करेंगे तो आप देखेंगे यहां पर प्रतिश्यत निकल के आ जाएगा लेकिन दूसरा तरीका भी है प्रतिश्यत निकलने का आप जाएंगे numbering format पर और यह जो cell है इसको प्रतिश्यत में convert करेंगे तो यहां से हमने यह cell प्रतिश्यत में convert कर लिए आप देखेंगे उपर percentage लिखा हुआ गया है अब हमें जादा कुछ नहीं करना है बराबर का निशान लगाना है जो number है हमारे उनको select करना है इसको भाग देना है यानि divide करना है 600 से simple इतना करना है हमें 100 से गुणा नहीं करना है और enter कर देना है तो यहां पर आप देखेंगे जो उपर वाला cell था वहां पर प्रतिश्यत का आइकन नहीं आया था लेकिन इस cell में चूकि हमने इसे convert कर दिया था percentage में तो यहां पर प्रतिश्यत का आइकन आ गया है अब इस इसमें जिदनी पी जगे मोहित नाम दिया गया हो उनका सम केबल यहां पर आए ना कि अकेले मोहित का तो हम से लागेंगे बराबर कर निशान टाइप करेंगे सम एफ वैकेट ओपन करेंगे और रेंज के लिए उन cells को सेलेक्ट करेंगे जिन में नाम लिखे हुए है कॉमा लगाएंगे अभी पुचे को हम से criteria तो criteria के लिए हम मोहित को सेलेक्ट कर लेंगे या फिर double quote में मोहित का नाम टाइप कर देंगे उसके बाद double quote बंद करेंगे या internet की number निगाला चाहते हैं तो हम यहाँ पर जो total sum है उसको select कर लेते हैं उसके बाद bracket को बंद करते हैं और enter कर देते हैं तो आप देखेंगे कि मोहित के जो अंक है total दोनों मोहित के वो count होके यहाँ पर आ गए हैं अगर आपको शॉप चलाते हैं और वहाँ पर आप डेली का सेल रेजिस्टर तियार करते हैं कौनसी चीज कितनी सेल हो गई तो उसके लिए आप समेफ का यूज कर सकते हैं इसके बाद जो formula है वो है count count formula क्या करता है count formula आपके selection area में से जिदने भी numbers टाइप हुए हैं उनको count करके आपके यहाँ पर दिखाता है तो इसके लिए आप लगाएंगे बराबर रिक्षान type करेंगे count और bracket open करेंगे और जो सामने वाली series है उसको select कर लेंगे कुछ इस तरीके से bracket बंद करेंगे और enter कर देंगे तो यहाँ पर जो अंसर मिला है वो है 6 लेकिन हमने जो cell select किये थे वो 7 किये थे अब यहाँ पर 7 क्यों नहीं आया वो इस वज़े से नहीं आया है क्योंकि जो 7 वाँ सेल है वहाँ पर text लिखा हुआ है नमबर नहीं लिखे हुए है इसके लावा आप किसी भी cells में से कर कोई number हटा देते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर जो count है वो 5 हो जाएगा तो यह उन cells को मैं बताता है केवल जिन cells में number लिखे हुए है अब यहाँ पर दुबारा कोई भी number अगर आप लिख देंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे counting जो है वो बदल जाएगी इसके बाद formula आता है VLOOKUP का तो VLOOKUP formula क्या करता है यह vertically criteria के हिसाब से किसी भी value को आपको find करकी देता है कैसे देता है यहाँ पर लगाते हैं बराबर गंशान टाइप करते हैं VLOOKUP तो यहाँ पर आप देखें VLOOKUP आज आएगा इसे double click कर दीजे यहाँ पर यहाँ हमसे बु लगा देंगे अब यहाँ इसके बाद tabular एक option है तो tabular है में यह पूरी table select कर लेंगे और इसके बाद लगाएंगे comma अब यह हमसे पुझे का index column number तो हमें राम के internet के अंग पता करने हैं और चुट column index number होगा आप पहले से count करेंगे जहां से आपने इस table को select किया है तो column index number हमन इंटरेट में 32 संग प्राप्त किये हैं तो यह जो formula है यह असल में कोई विशेश criteria आपको किसी बहुत बड़ी table में से search करना है तो आप वी look up का इस्तमाल कर सकते हैं बहुत आराम से तो यह जो राम है आपने जो double quote में यहाँ पर लिया है आप इसे कहीं बाहर भी किसी दू है सभी papers में उनका क्या average है तो यह average आपको वहां से निकाल के देगा बहुत simple formula है लेकिन बहुत काम का है आपको लगाना है बरावर के रिजान टाइप करना है average तो जैसे ही आप ए वी टाइप करेंगे यहां पर average आपको दिखाई दे जाएगा इसको double click किजिए तो बस आप अबर कुछ 5 cell हमने यहां पर select की है और बस bracket को बंद कर देना है और enter कर देना है तो आप देखेंगे जो शोभम के number है उसका जो average है वो 39.6 है बस इसको पकड़के आप नीचे कीच दीजे और सभी students के जो average number है वो यहां पर आ जाएंगे अब इसके बाद आता है सबसे interesting और important formula if if formula क्या करता है काफी लोग माक्षित तियार करते हैं और वहां पर percentage के साब से grade करते हैं grade देते हैं number को अगर यहां पर आप if का इस्तेमाल करेंगे तो if से आप automatically grade दे पाएंगे आपको कुछ नहीं करना है सिफ number feed करने है percentage भी निकलेगा total भी निकलेगा average भी निकलेगा और हम जो cell select करेंगे grade देने के लिए वो cell हम select करेंगे प्रतिशत वाला और उसी के साब से grade दे जाएंगे तो हम यहां पर जो कुल grade है वो 4 देंगे A, B, C और D तो यह हम कैसे देते हैं यह आप देख लीजे तो यहां पर हम select कर लेते हैं सबसे पहले इस cell को जिसमें प्रतिशत लगाते हैं greater than का निशान यानि यह जो cell है अगर बड़ा होगा और बराबर होगा किसके 75 के यह सभी के साथ apply होगा एक जैसा ही formula सभी में जाना है 75 के साथ में आपको प्रतिशत भी लिखना होगा चुकि हम 75 से उबर वाले cells के लिए type करेंगे उसके बाद लगाएंगे comma और बराबर होगा 75 प्रतिशत के तो वहाँ पर display होगा a इसके बाद आप एक comma लगाएंगे type करेंगे if फिर से bracket open करेंगे यानि ये condition हमारी पूरी हो गई अब दुबारा से हम फिर से इसी cell को select करेंगे क्योंकि हमें इसी cell के लिए दूसरी condition देनी है दुबारा से हमने cell select कर लिय उसके बाद वही हमने formula लगाया बड़ा होगा और बराबर होगा कितने के 60 के यहाँ पर भी हम प्रतिशत लगाएंगे और क्या आएगा b तो आप double code में b type करेंगे और उसके बाद फिर से comma लगा देंगे इसके बाद हम दुबारा से type करेंगे if bracket open करेंगे और वहाँ पर हम क यहाँ पर देंगे 45 परसेंट आप देखेंगे 45 हमने type कर दिया है अब लगाएंगे फिर से comma और इसके बाद हम type करेंगे double quote में c कुछ इस तरीके से फिर से हमें comma लगाएंगे और आप simple हमें आगे कोई condition नहीं देनी है इसके अलावा अगर कोई भी condition आती है निए अगर 45 प bracket open किया था तो हम तीन बार bracket बंद भी करेंगे और enter करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे इस समय जो grade आया है वो D आया है क्यूंकि जो प्रतिशत है वो 33 है तो कितने से कम में 33 प्रतिशत आना चाहिए था 45 से कम पे तो अब इसको हम पकड़के नीचे तक कीच देते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे जो सभी विद्यार्थी हैं उन सभी को अलगलग grade अपने अपराप्त हो गए हैं जिनके 45 प्रतिशते उपर हैं उनको C मिला है जिनके 45 से कम हैं उनको D मिला है अब थोड़ा सा गटा बढ़ा के देख लेते हैं कुछ students को ज़्यादा नमबर देख लेते हैं तो आप देखेंगे हमने यहाँ पर एक student है रनवीर उनका प्रिश्यत हमने यहाँ पर 83% किया है तो उनका जो grade है वो अपने आप A आया है 47% वालों का C आया है और जिनके percentage 60 से ज्यादा है उनका grade यहाँ पर B आया है तो इस तरीके से आप if का इस्तमाल करके सभी को automatic grade दे सकते हैं अब बात करते है count if की तो यहाँ पर आप जो भी condition देंगे यह उसको count करके बताएगा जैसे इस पूरी mark sheet में 70 number कितने लोगों को मिले हैं तो यहाँ पर आप बड़े आराम से इस चीद को पता कर सकते हैं आपको लगाना है बराबर का निशान type करना है count if bracket open करना है range दे देनी है तो यहाँ पर हमने पूरी range दे दी कॉमा लगाना है और criteria type कर देना है criteria को आप हमेशे double quote में type करें double quote बंद की दिए bracket बंद करिए और enter कर दीजे तो आप देखेंगे इस पूरी range में कुल 4 लोग ऐसे हैं जिनको 70 number मिले हैं किसी एक विशे में अब टाइप कर देना है और enter कर देना है तो आप देखें को पांच विशे ऐसे हैं जिन इस्टुडेंट्स को 100 अंक मिले हैं तो इस तरीके से आप count if formula का भी इस्तमाल कई जगे कर सकते हैं हम यहाँ बर नाम का भी पता कर सकते हैं हमें अगर पता करना है कि मोहित नाम इस टाइप करेंगे count if और range देंगे तो range आप पूरी देदीजे कोई दिक्र नहीं है उसके बाद comma लगाएंगे criteria टाइप करेंगे यहाँ भर हम टाइप कर देते हैं मोहित इसको double code में बंद कर देते हैं enter करते हैं तो आप देखें कुल दो जगा मोहित नाम लिखा हुआ है word और excel में macro record करने के लिए आपको ribbon में developer tab को enable करना होगा और इसको enable करने के लिए आपको जाना होगा office बटन पर और यहाँ पर जाना होगा आपको excel option में यहां पर जो popular tab है वहाँ पर आपको show develop tab in the ribbon का option दिखाई दे जाएगा इस पर tick लगा दीजिए और इसे ok कर दीजिए आ वैसे ही यहां ribbon में आपको developer tab show होने लग जाएगा यहां पर सबसे पहले आपको visual basic और उसके बाद macros का option दिखाई देगा आप चाहें तो alt के साथ में F8 दबा कर भी macro को run करा सकते हैं अब इसके बाद में आपको करना क्या है यहां पर आपको एक option और दिखाई देगा use relative references इ इनके कुछ test के अंक हैं वो हम यहां पर feed करेंगे और यह हम feed करेंगे macro की साहता से एक पूरा performa generate करेंगे इन सभी students के हम यहां पर विशह लिखेंगे और उनका योग करेंगे और यह जो step है यह हमें सभी 6 लोगों के साथ में बार-बार करना है यह से भी ज्यादा हो सकते है तो इसके लिए हम macro का इस्तमाल करने वाले हैं तो सबसे पहले हम जो पहला student है उसको cell को select कर लेते हैं पहले वाले को और यहां से record macro के button को click करते हैं जब आप यह record macro का button click करेंगे तो अगर आपने पहले macro बना रखे हैं तो अल्रेडी वो पांचवा number यहां पर आपको देदे कि आप इसी नाम को continue चलने दे तो आप इसे okay कर दीजिए अगर आप कुछ और नाम देना चाहते हैं तो यहां से आप इसको बदल सकते हैं इसके बाद में आप macro के लिए shortcut की बना सकते हैं shortcut की इसलिए कि जब आप इसको run कराएंगे तो आपको बार बार वहां से open नहीं करना होगा आप सीधे shortcut की को press करके macro को run करा सकते हैं shortcut key आपको ऐसी बनानी है जो पहले आपने किसी macro को न दी हो या फिर वो आपके Excel की कोई और भी shortcut की command न हो control के साथ में shift को press करते हैं और n का button और press कर लेते हैं तो एक shortcut key बन गई ALT shift plus N तो यह shortcut की हम जब भी दमाएंगे तो यह macro 5 है वो run होने लग जाएगा इसे ok कर दीजे तो आपका macro जो है वो record होने लग गया है अब बस आपको करना यह है कि arrow key से आपको नीचे वाले cell में आना है और इसके बाद में आपको यहां से 5 raw insert करानी है तो इस तरीके से raw insert कर लगा दीजे इसके बाद में यहां पर विशय टाइप कर लीजे तो आप देखेंगे हमने यहां पर विशय भी टाइप कर लिए है और यहां पर नीचे इनका योग भी लिख दिया है अब इन सभी जो विशय है उन सभी का हम योग कर लेते हैं autosum के दवारा यहां पर आप कर लेते हैं इसका भी एक फायदा भी हम आपको और बताएंगे तो यह हमने यहां से सारी सेटिंग ठीक कर ली है अब यही सारी चीजें हमें इन सभी के साथ भी करनी है तो इन सभी को हम कैसे करते हैं बता देते हैं यहां तक हमने यह सारा काम कर लिया इसके बाद में आप तेम में दुबारा से जाए और इस recording को stop कर दीजिए बस आपका macro record हो गया अब आप इन सभी cells के साथ में यही प्रक्रिया अगर दोनाना चाहते हैं इसी तरीके से cell insert कराना चाहते हैं योग लिखना चाहते हैं विशह लिखना चाहते हैं और उन सभी को sum भी करना चाहते हैं Macro 5 लिख अब इसके लिए बनाया था इसको यहां से run करा दीजिये आप देखिया यहां पर अस ही हां पर सारे उसी तरीके से जो recording थी वो यहां पर paste हो गई है इसी तरीके से तीसे के सामने में भी अप यह ही कर सकते हैं यह भी हो गया इसी तरीके से चौथे के लिए भी पांचमे के लिए पर आप यही कर सकते हैं, यहां यह भी हो गया, और अगर आप चाहते हैं कि आपको बार बार मैक्रो को न खोलना पड़े, तो आप शॉटकट की का इस्तेमाल कीजिए, हमने यहां पर शॉटकट की बिनाई थी, इसी तरीके से आप बार बार मैक्रो को रन करा सकते हैं, आप देखेंगे यहां पर वही स्टूडेंट हैं, उनके हमने विशय भी टाइप कर रखे हैं, उनके नमबर भी हमने यहां पर डाल रखे हैं, लेकिन यहां पर हमें हर सेल के नीचे, हर विशय के नीचे उनका योग भी हमें लिखना था, जो कि हमसे छूट गया है, अगर हम इसे मैनुवली करेंगे, तो हम सभी विशय के नीचे यहां पर एक रो इंसर्ट कराएंगे, उसके बाद यहां पर योग टाइप करेंगे, औ तो यह manual प्रक्रिया हमें एक बार करनी है और उसके बाद में हम उसको record कर लेंगे और macro की सायता से सभी पर इसको apply कर देंगे, तो सबसे पहले हम यहाँ पर record के option पर जाते हैं, आप देखिए यहाँ पर पहला आपकी cell select कर लीजिए, यह धियान रखिए कि आपको इसे starting और ending point बताना पड़ेगा, अगर आप इसे वह चीद नहीं बताएंगे तो यह आपके data को उल्टा सीधा भी कर सकता है, तो हम यहाँ पर चले जाते है, starting point पर, तो जो यह पहला student है, उसके लिए हमें sum करना है, तो record macro के option पर जाते हैं, और यहाँ से इसको एक नाम दे देते हैं, sum, और इसके लिए भी हम एक shortcut की generate कर देते हैं, यहाँ पर हम shift का button और press कर लेते हैं, और इसे दबा देते हैं, L के साथ में, इसे ok कर देते हैं, अब आप arrow की से नीचे जाएंगे, और हमें एक जो raw है, वो यहाँ insert करानी है, तो आप raw को यहाँ पर insert करा देंगे, उसके बाद य जोग type करेंगे, और जो उपर वाले अंक हैं, उनके लिए यहाँ पर auto sum का option दबाएंगे, हमारे एक viewers है, उन्होंने हम से यह प्रिशन पूछा था, कि अगर ऐसा हमें बार-बार करना हो, इसकी क्या command है, तो आप macro लगा कर यह कर सकते हैं, तो यहाँ पर यह macro लग गया है, अब इसको यहां से stop कर दीजे, यहां से macro stop हो गया, अब सभी के लिए हमें यही करना है, तो आपको simple इतना करना होगा, या तो आप shortcut की का प्रियोक कर रहें, या फिर आप यहां से macro's की list पर जाएं, तो यह sum वाला macro आपको यहां पर दखाए देगा, एक बार हम यहां से भी बस आपको एक series बनानी होगी और इसे बताना होगा कि आप किस तरह से वो काम करना चाहते हैं, अब अगर आपके पास ऐसी ही कोई raw है और आप वहां पर delete करना चाहते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं, delete करना है या कोई raw insert कराना है, तो आपको इसे series बताना होगा कि इस series में तो चलना है और काम करना है अब आता है नमबर यूथ रिलेटिव रिफ्रेंस का तो इसकार्थ यह है कि आप इसे नहीं दबाएंगे तो यह हर बार पहले ही सेल से उस मेक्रो को रन करेंगे इसको यहां से बार कnéक के लिछाते हूं अर्ग यहां से तो यहां से था पर रन करेंगे कर्कों कारेंगे अ जो option था दूसरे वाले student पर हम उसको ले जाना चाहरा है तो वहां पर नहीं जा रहा है तो इसलिए आपको use relative reference का option प्रेस करना होगा ने था वो पहले ही cell से उसको लेगा अगर एवन से शुरू कर रहा है तो एवन से उसको apply करेगा अब आता है macro के लिए आप यहां पर button कैसे बनाएंगे बटन बनाने के लिए आपको जाना होगा यह जो टूल बॉक्स जैसा दखाए दे रहा है यहां पर और यहां पर आपको एक button का option दिखाए देगा तो आप इस click कर दीजिए कहीं भी इस button को create कर लीजिए और यहां जैसे ह आप button create करेंगे आपको सभी macros की list मिल जाएगी तो हमें यह sum वाला macro जो है उसके लिए button बनाना है आप इसे click करके ok कर दीजिए और अगली बार जब आप इसे click करेंगे तो आप cursor यहां पर रख लीजिए तो आप देखिए वो macro इस button को press करने से ही काम करने लग जाएगा तो वो tab जब आप button प्रेस करते हैं तो right side में जाता है और जब enter करते हैं तो नीचे आता है लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो के enter करने के साथ में यह चाहते हैं कि उनका जो cursor है वो right side में जाए तो इसको change करने के लिए आपको simple जाना है अपने office बटन पर, axle option पर और यहां प आपको एक option दिखाए देगा after pressing enter move selection तो आप यहां पर right side को अगर select करेंगे तो अब जब भी आप enter प्रेस करेंगे तो आपका जो cursor है वो हमेशा right side में जाएगा तो एक बहुत useful option है उन लोगों के लिए जो चाहते हैं कि enter करने के बाद में उनका cursor है वो right side में ही जाए अब ल दूसरे option की यहां पर बहुत लोग यह चाहते हैं कि उनका जो data है वो enter करते जाए और एक selection area हो एक area ऐसा हो के बल वो उसी area में data को enter करें तो ऐसा आप select करके भी कर सकते हैं अगर हम चाहते हैं हम यह जो selection area है इसी में data को enter करें तो आप simple इसको select कर लीजिए और select करने के बाद में बस आपको data feed करते जाना है और आप वहां से आगे कहीं जाएंगे नहीं आप enter का इस्तमाल करते रहिए और data feed करते रहिए देखिए हम किस तरीके से यहां पर enter का इस्तमाल करने से मैं data को feed करता जा रहा हूं और यहां पर मैंने कहीं भी कोई tab का इस्तमाल नहीं किया है आ अपके बिलुट सेलेक्षिन एरिया के बीच में ही अपने डेटा को एंटर कर पाएंगे, तो यहां पर देखे हमने एक परफॉर्मा बनाया है, यहां पर रिजल्ट शीट है, आपका कैसा भी परफॉर्मा हो सकता है, और हम यह चाहते हैं कि जो हम डेटा एंटर करें, और उस यह करने के लिए आपको simple अपने keyboard से control का button दबाना है और एक एक करके उन cells को select करना है जिन में आप अपने करशर को ले जाना चाहते हैं तो यहां पर देखिए हमने यहां पर एक एक करके सबी cells को select कर लिया है उपर से और लास्ट में आपको जाना है नाम वाली cell पर जहां से आप शुरू करना चाहते हैं तो देखिए मैंने नाम से ही शुरू किया था और नाम पर ही मैं इसको end कर रहा हूं अब यहाँ पर आपको जाना है नेम बॉक्स में और यहाँ पर आपको टाइप कर देना है कोई भी नाम तो जैसे मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूं नेम और इसको एंटर कर देता हूं अब तो यह क्या होगा यह जो सलेक्शन है यह नेम के नाम से यहाँ पर सेव हो तीज offense करके देखाते हं इसके पार आपको इस जो भी हमने सेलेक्षिन किया था, उस में डीटा एंटर करके दिखाते हैं, यहां से हमें से तिहास ये देखिए, तो ये जो data enter होगा, ये किबल उनी cells में होगा, जिन में आप चाहें, तो ये जो data entry करने के तीन तरीके में आपको बताएं हैं, ये आपके बहुत काम आएंगे, इन तरीकों से आप बड़ी तेजी से अपने किसी भी sheet में आराम से data enter कर पाएंगे. तो ये है MS Word का first impression, इसे आप layout भी बोल सकते हैं, तो यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें जो लोग नए हैं, उनको कुछ सारी चीज़ें नहीं दिखेंगे, जो पुराने हैं उनको तो वैसा ही दिखेगा, कुछ अंतर नहीं दिखेगा, नए लोगों के लिए मैं बता दे हैं, यहाँ पर यह जो बीच में आपको white area दिख रहा है, यह असल में page होता है, और MS Word में हम जितना भी काम करते हैं, वो सब page के उबर ही करते हैं, असल में हम जो printer से page निकालते हैं, market से जो page लेगा आते हैं, उसी page के लिए यहाँ पर हम matter तयार करते हैं, design तयार करते हैं, औ और सबकुछ उसी page के लिए करते हैं, तो सबसे basic चीज यहाँ पर यह है, कि आपके पास page का size होना चाहिए, MS Word में काम करने से पहले, आप e4 पर काम कर रहे हैं, यह legal पर काम कर रहे हैं, हम इसको बाद में भी बदल सकते हैं, लेकिन अगर आप पहले से यह tag कर के चलेंगे, क आप सबसे पहले यह page select कर लीजिए, बहुत सारे लोग starting से आपको bold italic underline बताएंगे, लेकिन मैं आपको सबसे basic चीज यहाँ पर यह बता रहा हूँ, एकर आपको यह नहीं पता कि आप कौन सा page इस्तिमाल करते हैं, तो जो बागी सारी typing आपने करी है, इदर से उदर से आप चलते हैं इसके layout पर, तो यहाँ पर यह जो आपको दिख रहा है, इदर उदर यह जो नीला हिस्सा है, आप इस पर type नहीं कर सकते हैं, साथ में यहाँ पर यह जो दिया गया है, यह इसका scroll है, जिससे आप page को उपर नीचे खिसका सकते हैं, आपने जो भी matter type किया हो, यहाँ यहाँ पर आपको दिखाई देगा, दौनों साइड में ruler, यानी पैमाना, और यह आपके page के size को बताता है, कि आपका page कितना लंबा चोड़ा है, और इस पैमाने पर भी आपको दो color दिख रहे होंगे, एक तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ थीम color ले रखा है, त यहाँ पर आप काम कर सकते हैं, जिस तरह से यह side से छूटा हुआ है, left और right से, उसी तरह से यह उपर और नीचे भी छूटा हुआ है page के, और इसको ms word की भाशा में page margin कहते हैं, और page margin जितना जितना आप छोड़ देंगे, उपर और नीचे से या दाय बाय से, उतने area में आप type नहीं कर पाएंगे, बाकी सारा area आपके typing के लिए free है, आप कितना भी कुछ भी अगर type करना चाहें, तो आप कर सकते हैं, यहाँ पर आपको type नहीं करना है, आम तोर पे page margin छोड़ते हैं, हम लोग फाइल में page लगाते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा ज्यादा default margin में आपको बता देता हूँ, simple आपको इसे खिसकाना है, और जैसे आप इसे खिसकाना है, यहाँ पर आपको पैमाना दिख रहा होगा, यह उल्टा चलता है और दर की side में जो white color वाला है, वो सीधा चलता है, तो यहाँ पर हम लगबग जब भी सरकारी काम कुछ करते हैं, तो यहाँ पर हम डेड़ के लगबग margin को शोड़ देते हैं, और यहाँ पर हम 0.5 margin को शोड़ देते हैं, यह दोनों margin आप mouse से खिसका सकते हैं, इसी तरह से उपर वाला और नीचे वाला margin अगर आपको set करना हो, तो भी आप इसके बीच में mouse ले जाएए, और यहाँ से आप से उपर नीचे खिसका सकते हैं, तो यह तो हो गया page का जो basic setup है वो, अब इसके बाद थोड़ा सा और बात कर लेते हैं, यहाँ बर आप उपर देख रहे हैं जो home menu है, home menu में आपको bold, italic, underline, font बदलना, font size को change करना, यह बहुत सारी basic चीज़े हैं जो आपको आती होंगी, थ तो यहाँ पर एक paragraph हमारे पास जो randomly है वो आके दिख जाएगा, यह बहुत secret trick होती है, mess word की, hidden trick आप इसको बोलेंगे तो भी है, यह समझाने के लिए मैं इसको इसको इस्तमाल करते हैं, तो असल मैं rend करता क्या है, rend करता है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, दुब अब मैं आपको कुछ समझा पाऊंगा बड़े आराम से, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह सारी जो आपको दिख रहा है font का पूरा area है, असल मैं यह जब आप इसमें से कुछ भी change करेंगे, किसी भी font में, तो वो इस font की formatting कहलाएगा, यानि हमने यहाँ से इसका अग change किया है, तो भी हमने इसके font में, या formatting में बदलाव किया है, अब यही सारी चीज़ें आपको किसी और text पर भी इसमाल करनी है, तो जो मैंने on में इस्तमाल किया है, वो ही मुझे इस tab में या insert में इस्तमाल करना है, तो यहाँ पर एक बहुत प्यारा सा option दिया गया होता है, format printer, तो यहाँ पर आपको इसको select करना है, format printer पर जाना है, और दुबारा से जिस भी font को इसके जैसा बनाना हो, उसको select कर लेना है, तो आप देखेंगे, same इसके जैसा बन गया, जबकि हमें यही नहीं पता था किसमाल में कौन-कौन सा font इस्तमाल किया था, कौन सा color इस्तमाल करनी है, तो यहाँ पर इस option को आप press कर दीजिए, तो इससे होगा क्या कि जो आपकी सारी formatting होगी, वो clear हो जाएगी, यानि आपने जो कुछ भी लगाया होगा, वो हट जाएगा, इसके बाद में यहाँ पर bullets और numbers दिये गए हैं, यह अपने आप में विशेश होते हैं, अग आप कुर्तिदेव, देवलेस कोई भी कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने लिखा computer, उसके बाद enter किया, उसके बाद लिखा printer, तो यहाँ पर आप देखें, जैसे मैं enter करता जा रहा हूँ, वैसे वैसे ये एक list को तयार करता जाता है, अब यहाँ पर हमने bullet list तयार करी हैं, अगर आपको इसकी भी एक sub list बनानी है, जैसे printer की, तो बस आप printer के नीचे एक enter करिए, और अपने keyboard के tap बटन को press कर दीजिए, तो आप देखेंगे एक printer की भी sub list आजाएगी, जिसमें मुझे लिखना है color printer, और laser printer, तो इस तरह से simple tap दबा कर, आप किसी के भी नीचे sub list बना स देखेंगे, तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, हमारे पास MS Word का एक blank page है, और अगर हमें यहाँ पर table बनानी है, तो हमें जाना होगा insert पर, मैं इस वीडियो में आपको basic से लेके advance तक की काफी सारे tips और tricks बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा जरूर तो यहाँ पर हम insert पर जाएंगे और यहाँ पर आपको table का option दिखाए देगा, यहाँ आप mouse से table बना सकते हैं, बड़े आराम से, तो आप इस option पर click कीजिएगा, यहाँ पर आपको काफी सारे brackets दिखाए देएंगे, तो जितने boxes आप ऊपर select करेंगे, वो आपके column बन जाएं plus button का मतलब है आपके beach का यहाँ पर आप देख रहे हैं, break है, यहाँ आपका एक column है, और minus का मतलब है, आप कितना चोड़ा एक column बनाना चाहते हैं, तो हमने यहाँ पर एक plus और minus बनाया है, तो उसका मतलब यहाँ पर होगा, यह जो box है, यह जो column है, वो बनके तयार हो जाए आप table में हम और क्या क्या कर सकते हैं, वो भी हम जान लेते हैं, और कौन-कौन सी यहाँ पर shortcut की होती है, तो आप जान लेते हैं कि table में काम कैसे किया जाता है, काम करने के बहुत simple है, आप यहाँ पर कुछ type कीजिए, फिर tap दबाएए, कुछ type कीजिए, ऐसे आप type भी कर पा आप फिर tap से आगे जा सकते हैं, और काम कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको पीछे जाना होगा, तो simple आपको दबाना है, shift के साथ मैं tap की को, तो यह तो हो गया एक feature, तो अब हम यहाँ पर कुछ number डाल लेते हैं, ताकि आपको पता चले कि हम क्या करने वाले हैं, और यहाँ प बाहर की तरफ और enter बटन को प्रेस करेंगे, तो इससे होगा क्या कि कॉलम दो और तीन के बीच में एक raw एंटर हो जाएगी, यानि यह raw उस कॉलम के बाद में एंटर होई है, जिसके पीछे आप करशर लेकर गए थे और आपने एंटर का बटन प्रेस किया था, अगर तीन क वाले points से एक नई table बनाना चाहते हैं, तो पूरी table को select कर लीजे और alt के साथ में shift बटन को प्रेस कीजे, अब आपको simple अपना down arrow प्रेस करना है, और आप देखेंगे यह जो table है, यह आपकी उपर वाली table से अलग हो जाएगी, यह बहुत आसान है, बहुत easy trick है आपके table में क अगर दुबारा आप इस table को ऊपर वाली table से जोडना चाहते हैं, तो बस alt के साथ में shift की को प्रेस कीजे, और आप arrow की को प्रेस कर दीजे, तो यह भी बहुत सरल तरीका है table को जोडने का, अब यहाँ पर एक trick में भी और आपको बताना चाहता हूं, अगर तीन नमबर वाल जो column है, वो आपके एक नमर वाली column के ऊपर आजाएगा, अब बता देता हूं, आपको table में merge करने का तरीका, अगर आपको दो या दो से ज्यादा cell का एक cell बनाना है, यानि उनको merge करना है, तो आपको simple उन सभी cells को select करना होगा, और alt के साथ में A और उसके बाद M को press करना हो तो आप देखेंगे, यहां पर वो cell merge हो जाएगे, कहीं भी भी, आप कोई भी cell merge करना हो, आपको आप देखी, यहां पर जैसे यह दो cell merge करने है, तो पहले alt दवाईए, फिर A दवाईए, फिर M दवाईए, तो यह जो cell है, वो merge हो जाएगे, यह बहुत अच्छी shortcut की है, जो raw था, यह वाला जो raw था, वो उपर वाली table में शामिल होना चाहिए था, तो आप simple इस raw में mouse का cursor ले जाएए, shift के साथ alt की को press कीजिए, और keyboard मर, जो up arrow की होती है, उसको press कीजिए, आप देखेंगे, जो एक raw है, वो नीचे वाली table से उठकर उपर वाली raw में join हो जाएगी तो किसी भी raw और कॉलम को डिलीट करना यहाँ पर बहुत आसान है, किसी भी raw और कॉलम को डिलीट करने के लिए आपको simple mouse को select करना है, तो इस तरीके से जो arrow की है, वो वहाँ पर आजाएगी, छोटी होकर, बस उसको select कर लीजिए एक बार में, right click कीजिए, और यहाँ पर यहाँ का delete cell का option और delete entire raw का option आपको यहाँ पर मिलेगा, इसे ok कर देंगे, तो यह जो raw है, यह आपकी delete हो जाएगी, अब इसके बाद में यह जो आप देखेंगे, यह पूरी जो table है, वो आपके page से छोटी हो गई है, इस table को कैसे आप page पर fit करेंगे, उसके लिए यहाँ पर आपको auto fit का option दिखाए देगा, यहाँ आपको तीन option दिखाए देंगे, auto fit to content, auto fit to window और fix column width, तो इस समय आप fix column width का इस्तमाल कर रहे हैं, लेकर जब आप auto fit to window का इस्तमाल करेंगे, तो जो आपकी table है, वो आपकी पूरी window के साब से, यापके page के साब से fit हो जाएगी, और जो दूसरा option है, auto fit to content, तो यह क्या करेगा, यह आपके जो table में, जो भी text लिखा होगा, उसके इसाब से column को set कर देगी, तो इसको करके देख लेते हैं, यह कुछ इस तरीके से आएगा, यानि आपने यहाँ पर 3 number लेगे हैं, तो 3 numbers के साब से set हो जाएगा, कहीं अगर 5 number हैं, यह table की width है, वो set हो जाएगी है, लेकिन अगर आप auto fit to window करते हैं, तो सभी column आपके जो page है, उसके इसाब से यहाँ पर set हो जाएगे, अब यहाँ पर सबसे काम की चीज में आपको बताने वाला हूँ, वो है text direction, माल लीजिए, आपने यहाँ पर कोई बहुत लंबा शब्द बदल देते हैं, text direction कैसे बदलते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ, बस आपको इस cell को select करना है, right click करना है, और यहाँ पर आपको दिखाए देगा text direction का option, इस पर click कर दीजिए, आप यहाँ पर देखेंगे, आपको तीन तरीके का orientation दिखाए देंगे, तो यह जब आप इ पुछ ऐसे तरीके से दिखाए देंगे, तो आप जैसे भी चाहें, text direction को इस्तमाल कर सकते हैं, जब आपके पास column की संक्या जादा होती है, text आपको जादा लिखने होते हैं, तब हम इसका इसका इस्तमाल करते हैं, तो आप एक छोटे से page पर हम अपने text को select कर सकते हैं, यहां पर उपर वाले text को select करना है, तो यह जो text है, वो सीधा भी हो जाएगा, अब बात कर लेते हैं, cell को split करने की, या काटने की, अभी हमने cell को merge किया था, लेकिन अगर cell को आपको किसी टुकड़ों में काटना है, तो आपको cell में right click करना होगा, और यहां पर आपको split cell का option दिखाए देगा, यहां पर आपको number of column और number of rows पूछ जाएगे, तो number of row आप एग ही select कीजिएगा, लेकिन आप जितने भी column में उसे काटना चाहते हैं, वहां उबर column select कर लीजिए, और इसे यहां से okay कीजिए, तो आप देखें कि जो आपका cell है, वो उतने ही टुकड़ों म कट जाएगा, दोस्तों macro का इस्तमाल करने के लिए सबसे पहले आपको अपने MS word में developer tab को enable करने के लिए, आपको जाना होगा अपने office बटन पर और यहां पर आपको जाना होगा word option पर, popular tab में आपको चार option दिखाए देंगे, और यहां पर आपको दिखाए देगा show developer tab in the ribbon, specific लगा दीजिए और इसे यहां से okay कर दीजिए, जैसे आप इसे यहां से okay करेंगे, आपको अपने ribbon में developer tab दिखाए देने लग जाएगा, और सबसे पहले आपको यहां पर option दिखाए देगा visual basic का और उसके बाद आपको दिखाए देगा macro, अब macro होता क्या है, हम थोड़ा स list बनी हुई है, और हमें इस list के हर नाम के पीछे एक dash लगाना है, कुछ इस तरीक से, और एक enter करना है, और enter के बाद में भी हमें यहां पर कुछ dash लगाने है, और यह हमें जो प्रक्रिया है, वो हर नाम के साथ में करनी है, तो अगर आप macro नहीं लगाएंगे, तो यह कुछ typical हो सकती है, या फिर हमें हर नाम को, मान लीजे, यहां पर bracket में बंद करना है, कुछ इस तरीके से, मैं आपको दिखा देता हूँ, तो हर नाम को अगर आप bracket में बंद करेंगे, तो भी अगर आप manual करेंगे, तो आपको बहुत time लगेगा, हिंदी में हो, चाहें English में हो, तो आपको macro को starting और ending point बताना होगा, और ऐसा starting और ending point हो, जिसको वो loop में चला सके, यानि जहां से शुरू हो, वहीं पर खतम होना चाहिए, तो हम आपको बता देते हैं, starting point के लिए आप यह जो शब्द है, राम, इसको हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, यह हम इसको starting point बता देत हम यहां पर koई भी नाम दे देते हैं, या इसक नाम को भी हम माल लेते हैं, उसके बाद आपको यहां पर दिखाए देगा keyboard, तो आप एक macro बनाने के बाद, उसको keyboard से run भी करा सकते हैं, यह पर एक keyboard के लिए shortcut की दे सकते हैं, लेकिन धहान रखें, वो shortcut की पहले से Windows के साथ, यह MS Word के साथ काम ना करती हो, तो हम यहाँ पर Shift-Ctrl-M एक shortcut key बना देते हैं, और इसको यहाँ पर add करा लेते हैं, इसको close कर देते हैं, और अब आपका Macro record होना शुरू हो गया है, आप देखेंगे आपके माउस के करशर पर एक पुरानी जमानी की cassette जैसा एक निशान आ गया है, तो हम शुरू करते हैं, हम सबसे पहले दमाएंगे end का बटन, तो जो हमारा करशर है, वो उस पहले type की होई नाम के पीछे आ गया है, इसके बाद एक space देंगे, और space देने के बाद में हम यहाँ पर dash लगाएंगे, dash लगाने के बाद में था, उपर वाले नाम के आगे, अब इसको यहाँ से stop कर देंगे, और यह macro आपका record हो गया, यानि आपने देखा कि हम ने यहाँ नाम के पहले से शुरू किया था, और last में आगे उसको नाम के पहले ही छोड़ दिया है, यह एक loop बन जाएगा, अगली बार जब आप macro को run करेंगे, तो यह इसी तरीके से काम करना शुरू कर देगा, अब macro को run कैसे कराते हैं, तो run कराने के लिए आप या तो वही shortcut की का इस्तमाल कीजिए, लेकिन धिये ध्यान रखिएगा, कि जो cursor है, वो आपके नाम के पहले होना चाहिए, तो यहाँ पर हम वही shortcut की इस्तमाल करते हैं, shift control M हमने बनाया था, तो आप देखेंगे, यह देखिए, जल्दी जल्दी सभी नामों के आगे macro run करने लग गया है, क्योंकि हमने उसको इसी तरीके की एक shortcut की दी थी, और जहां से शुरू किया था, वहीं पर हमने इसको खतम किया था, अब ऐसा नहीं है कि आप एक ही macro बना सकते हैं, आप अलग-अलग shortcut की के साथ में, अलग-अलग macro भी बना सकते हैं, तो हम एक macro और बना के देखते हैं, हम यहाँ पर bracket लगा कर देखेंगे, क्या सभी नामों के आगे bracket लग जाएगा, तो ठीक है एक macro और record कर लेते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे, macro 3 अपने आप आगया है, macro true आपका पहले record किया हुआ है, अब macro 3 को हम एक shortcut की और देते हैं, shift, control, and यहाँ पर इसको sign कर देते हैं, इसको close कर देते हैं, अब आप देखेंगे हम शुरू करते हैं, जो हमारा cursor है, वो नाम के पहले है, तो हम यहाँ पर लगाएंगे bracket, इसके बाद end की press करेंगे, और उसके बाद bracket को close करेंगे, arrow की से cursor को नीचे लेके आएंगे, नाम के पहले ले जाएंगे, यह हो गया, simple macro हमने record कर लिया, इसको यहीं पर छोड़ देंगे, और macro को stop करेंगे, आप देखें, macro record हो चुका है, जहां से हमने शुरू किया था, वो आपको ध्यान रखना है, कि हमने नाम के पहले शुरू किया था, और हमने नाम के पहले पे ही, इसको end किया है, अगर आप ऐसा नहीं करेंगे, तो यह गड़बडा जाएगा, यह system समझ नहीं पायागा, कि हमने loop कहां बनाना है, अब इसके बाद आपको simple run कराना है, shift, control, end के साथ में, आप देखिए, सभी नामों के आगे जो bracket है, वो एक second से भी कम समय में लग गया, अगर आप manually इस काम को करते, तो आपको काफी समय लग जाता, तो हमें सबसे ज़ादा जरूरत होती है, MS Word की किसी भी file को PDF में convert करने की, MS Word की file को आप open कर लीजिए, office बटन पर जाएए, save as को option पर जाएए, त अगर ये add-in आपके MS Word में unable नहीं है, तो वीडियो के नीचे description में इसका link दिया गया है, आप Microsoft की साइट से इसे download कर सकते हैं, एक चोटा सा plugin है, और इसकी साहता से आप किसी भी MS Word और Excel की file को बड़े आराम से PDF में convert कर सकते हैं, बस आपको यहाँ पर click करना है, और यह जो window है यह बिल्कुल उसी तरहीं खुलेगी, जैसे किसी file को आप MS Word में save करते हैं, यहाँ पर options दिये गए हैं, जिसमें कि आप अगर all पे click करते हैं, तो जो आपके सभी page हैं, वो PDF में convert हो जाएंगे, या फिर अगर आप current page कोई जो आपने select कर रखा है, जिस पर आपका mouse का cursor है, उ MS Word से print देना चाहते हैं, आपने कोई document तयार किया है, तो यह वीडियो आप last तक देखिए, इसमें आपको काफी सारी चीज़ें ऐसी सीखने को मिलेंगी, जो आपके लिए बहुत काम की हो सकती है, सबसे पहले हम जानते हैं, कि page setup होता क्या है, और हम इसे क्यों करते हैं, दियानकना बहुत जरूरी है, कि यहां पर जो आप page select कर रहे हैं, जो size select कर रहे हैं, वही size का page आप अपने printer में लगाएं, ताकि जो यहां पर दिखाई दे रहा है MS Word में, वही आपके page पर print हो, अक्सर होता ही है, कि हम बाजार से A4 size का page खरीद के लाते हैं, A4 size की रिम खरी और MS Word में, जो यह A4 size दिया गया है, तो उनों में बहुत मामूली सा अंतर है, यह size है, यह US A4 size है, लेकिन जो Indian A4 size होता है, वह इससे थोड़ा सा छोटा होता है, तो अगर आप exactly उस पर print करना चाहेंगे, तो कभी-कभी गड़वड हो जाती है, खासतोर पर जब आप इस page पर border लगाते है, तो वह अक्सर करके cut जाता है, तो इसके लिए बड़ा चोटा सा solution है, कि आप अपने जो आपका paper है, आप उसे नाप लीजिए, और यहां पर आप more paper size पे चली जाईए, और यहां पर आप custom size दे दीजिए, आप पैमाने से उसको नापेंगे, आप देखिए यहां से हम इसको 29 की जगे 28 कर लेते हैं, और इसे OK कर देते हैं, तो यह जो हमारा page है, यह 28 cm का हो चुका है, जो भी आपका paper बजार में मिलने वाला होगा, उसके size का इसको कर लीजिए, यह सबसे पहली चीज है, page setup के दोरान MS Word में और आपके पास जो page है, उसको एक जैसा क इसके बाद में आपको यहां पर मिलता है option, print preview का, जो आपने page type किया है, आप सबसे पहले उसका preview देखिए, क्या वो पूरे page पर आ रहा है या नहीं, अगर वो पूरे page पर आ रहा है, या अगले page पर जा रहा है, तो उसे छोटा बढ़ा कर लीजिए, यहां preview में आप उसको MS Word दोनों typing area से छोड़ देते हैं, यानि कि इस जगे पर ना तो print होगा, ना आप type कर पाएंगे, इसको आप अपने हिसाब से घटाया बढ़ा सकते हैं, margin आप दो तरीके से set कर सकते हैं, एक manual आप margin set कर सकते हैं, यहां से आप mouse की cursor ले जाएंगे, ruler बार पर, और right margin को जैसे ह कि आप नीचाएंगे, यहां पर दोनों side arrow आजाएगा, आप देख रहे हैं, तो यहां पर आma manually margin set कर सकते हैं, दोनों side से यह देखिए, यह उधर से हमने right किया, और अदर से हमने left margin set किया, इसके बाद में आप top margin को भी इसी तरीके से manually set कर सकते हैं, और bottom margin को भी इसी तरीके से सेट कर सकते हैं. एक पेज पर margin सेट करने से आपके फाइल में जितने भी पचास या सो पेज होंगे उन सभी पर एक साथ margin सेट हो जाएगा. तो आपको अलग-अलग pages पर यह margin सेट करने की ज़रूरत नहीं है. इसको automatic set करने के लिए यहां पर कई सारे option दिये गए है top, left, bottom, right के यहां पर normal है तो आप किसी भी जो भी आपको अच्छा लगे आप उसको यहां से select कर सकते हैं वैसे manually आप करेंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा इसके बाद में आता है orientation यहां पर यह दो option दिये गए है एक portrait दिया गया है, एक landscape दिया गया है portrait यह जो page सीधा खड़ा होता है उसे कहते हैं और landscape इस तरीके से जो आड़ा page होता है उसको कहते हैं अब आपको printer में आड़ा page लगाने की ज़रूरत नहीं है आप printer में सीधा ही page लगाए उस पे जब आप वो page एंटर करेंगे तो उस पे इस हिसाब से print out होगा आप उसको बाद में निकाल के सीधा कर सकते हैं क्योंकि printer में आड़ा page लगी नहीं सकता तो आप यह न सोचाएं कि मुझे printer में भी आड़ा page लगाना पड़ेगा या उसमें इस तरीका का page नहीं आएगा तो आप printer में जैसे आपके page लगे हो उसी तरीके से लगाई है या आपके right side पे इस तरीके से टेडा करके इसको print कर देगा तो आगे हम आपको लिफाफे पे print करना भी बताएंगे इन चीजों के बारे में आपको और बारीकी से बताएंगे इसके बाद आता है size तो size के बारे में मैंने आपको बताई दिया आपके पास जैसा भी paper available हो A4 हो, letter size हो, legal size हो, A5 size हो, A6 size हो आप जिस size का paper अपने printer में लगा रहे है उसी size का paper है, वो आप यहां पर select कीजिए इसके बाद इसको close कर दीजिए और option आता है इसके बाद print का आप office button भी click करेंगे और print का option में जाएंगे जब आप print करेंगे, तो आपको सबसे पहले ऊपर यहां दिखाई देगा printer का नाम अब आपके पास 4 यह 5 printer है हमारे यहां पर यहां network printer भी जुड़े हुए है कुछ और यह जो printer है वो हमारे system से लगा हुआ है जो direct लगा हुआ है कानिका मंटेला है यह printer है अब इस printer को select कर लीजिए जो आपके system से जुड़ा हुआ हो या आपके network पे जिस पे भी आप print देना चाहें उसके बाद में option आता है यहां पर page range का तो आपके file में अगर आपने 100 page बना रखे हैं और आप सभी का print एक साथ में देना चाहते हैं तो आप all को select कर सकते हैं लेकिन अगर आप किसी खास page को print करना चाहते हैं जैसे मैं इस page को यह जो मुझे सामने दिखाई दे रहा है इसको मैं print करना चाहता हूँ तो यहां पर सिर्फ मुझे current page को select करना पड़ेगा इसके बाद में एक option आता है selection का ये अभी आपको display नहीं हो रहा है वो selection डिस्प्ले तब होगा जब आप चाहते हैं कि आप सिर्फ इस paragraph का print निखा रहें तो आप इस paragraph को select कर लें या line को select कर लें इस paragraph को select कर लें और जब आप इस paragraph को select करके print करेंगे तो यहां पर यह selection का option तब प्रिंट आउट में केवल ये paragraph ही प्रिंट निकलेगा और और कोई चीज आपकी प्रिंट आउट नहीं निकलेगी इसके बाद option आता है यहाँ पर page का, page के option में आप एक range दे सकते हैं जैसे आपको page number 1, 3, 5, 7 इस तरीके से निकलने हैं तो आप यहाँ पर इसको कॉमा लगा-लगा के लिख देंगे यहाँ पर लिखेंगे 1, 3, 5, 7, 9 तो इस तरीके से आप अलग-अलग page को चाट-चाट के यहाँ पर print दे सकते हैं या फिर आप कोई बीच से कोई set लेना है आपको 10 से लेकर आपको 15 तक के page को print निकालना है तो उसके लिए आप dash का इस्तिमाल करेंगे यहाँ simple आप 10, dash 15 लिखेंगे तो page number 10 से लेकर page number 15 तक यहाँ पर print out हो जाएगा तो यह तरीका है page range को select करने का इसके बाद number आता है आपर copies का जो आप page range दे रहे हैं उसकी आपको कितनी कितनी कॉपिया निकालनी है वो यहाँ से आप भर सकते हैं अब यह कॉपि आपको set में निकालनी है यानि कि आप चाहते हैं कि पहले यह जो 10 से लेकर 15 की कॉपिया है तो पहले 10 से पंदरा का एक set निकले फिर 10 से पंदरा का एक set निकले या फिर आप पहले निकालना चाहते हैं तदस number पेच की 2-2 कॉपि तो इस पेशे kick हटा जाएगा, अब इसके बाद यहां पर एक option और भी दे रखा है, printer properties का, आप इसको भी देख लीजे एक बार, यहां पर हर printer की आपकी अलग अलग property होगी, आपके computer में शायद आपकी printer की कुछ अलग properties होगी, यहां पर इसकी कुछ अलग दे रखी हैं, यहां पर आप default page भी set कर सक printer को बताना है, कि हम जो paper लगा रहे हैं, वो effort size का है, उसके बाद copies की संख्या भर नहीं है, आपको कितनी default copy निकाले, वो एक बार में जब आप print दे, यहां पर आपको plain paper बताना है, उसको आप photo paper लगा रहे हैं, plain paper लगा रहे हैं, तिन लगा रहे हैं, किस तरीके के paper लगा र लगा रहे हैं, कि paper size वही रहे, जो आप अपने printer में लगा रहे हैं, इसके बाद आपको simple यहां से print देना है, और आपके printer को command चली जाएगी, और वो print out निकाल देगा, दोस्तों, यहां हमारे पास MS Word में एक file बनी हुई है, जिसमें हमने नीचे कुछ राज और उनकी आप select करना हो, या किसी शब्द को select करना हो, तो आप mouse से click करके इस तरीके से drag करते हैं, या आगे से पीछे इसको इस तरीके से drag करते हैं, या पूरे paragraph को select करना हो, तो आप उपर से लेके नीचे तक इसको इस तरीके से drag करते होंगे, लेकिन यह जो paragraph है, यह mouse की simple clicks पर ही select हो स इसके लावा अगर आप पूरे paragraph को select करना चाहते हैं तो simple आपको तीन click करनी होंगी एक, दो, तीन तो ये जो पूरा paragraph है वो बड़े आराम से select हो जाएगा अब line को select करने के लिए आपको क्या करना होगा आप किसी भी line के आगे click कीजिए और shift के साथ में end button को press कीजिए या के keyboard पे दिया गया होता है और अगर आप line के आखिर में हैं तो shift के साथ में home button को दबाईए तो बुरी line select हो जाएगी लेकिन अब यहाँ पर यह जो चीज़े हैं बहुत simple हैं काफी सारे लोग इनको जानते हैं अब यहाँ पर आ जाते हैं इस list पर और जो main trick है जो master trick है उसके बारे में जान लेते हैं इस list में से केवल आपको जो राज्यों के नाम है वो copy करने हैं और कुछ भी copy नहीं करना है आम तोर पर जब आप इस list को select करेंगे राज्यों के नाम copy करने के लिए तो आप देखेंगे के साथ हमें जो प्रदेश हैं और राज्धानी हैं वो भी select हो जाएगी तो cable इन राज्यों के नामों को हम कैसे निकाल सकते हैं कैसे अकेले इनको select कर सकते हैं और copy करके कहीं और दूसरी जगे ले जा सकते हैं आपको करना यह है आपको अपने keyboard से alt button को press करना है और बस आपको नीचे केवल राज्धानी के नाम select करते हुए जाने हैं आप देखेंगे यहाँ पर हमने राज्धानी के नाम select कर लिया है आपको copy करना है और कहीं भी नीचे ले जाकर आप उसे paste कर सकते हैं तो आप देखेंगे उस लिस्ट में से सिर्फ राज्धानी के नाम यहाँ पर आ गए हैं इसी तरीके से हम परदेशों के नाम भी अगर select करना चाहें तो आपको सिर्फ यहाँ पर click करना है, alt बटन को press करना है और आप देखेंगे, simple आप वहाँ से प्रदेश के नाम भी बड़े आराम से copy कर सकते हैं और कहीं भी paste कर सकते हैं, यह देखें, इस तरीके से अब एक और बात, selection का एक और तरीका भी हाँ पर देख लीजे यह जो paragraph है, इसमें से कुछ नाम हमें चाटने हैं और उनकी एक list बनानी है जैसे यहाँ पर अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, वित्मंत्री, रक्षा मंत्री यह चार नाम हमें निकालने हैं और इनकी list बनानी है, इसके साथ मैं प्रधान मंत्री को भी जोड लेंगे तो यहाँ पर simple आपको control बटन दबाना है और जिन नामों को आप निकालना चाहते हैं इस paragraph में से उन पर सिर्फ डवल क्लिक करते जाना है तो हमने यहाँ पर control बटन को प्रेस कर लिया है, प्रधान मंत्री हमने select कर लिया, उसके बाद हमने select कि यहाँ पर अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, वित्यमंत्री, रक्षा मंत्री आप देखें किस समय हमने यहाँ से 5 नाम select कर लिया है, बस आपको copy करना है, page के last में जाना है, और उसको paste कर देना, आप देखें कि 5 नामों की एक list बन गई है, तो इस तरीके से आप MS Word में काम करते समय है, अगर selection में इन तरीकों को इस्तमाल करेंगे, तो आप ज्यादा अस जानकारी देनी होती है, अब यहाँ पर हमें कुछ चीजों का ध्यान में रखना है, कि presentation त्यार करते समय हमें कुछ आंकडे ही लेने हैं, और बाकी सारी बात हैं हमें बोल कर बतानी होती है, तो अक्सर के कि आपने ठेर सारी movies देखें होंगी, जिनमें office में लोग presentation देते हैं अपने projects के बारे में लोगों को जानकारी देते हैं, तो वो एक सामने board लगा लेते हैं, या screen पर project करते हैं, वहाँ पर कुछ आंकडे दिखाते हैं, और साथ में वो उसकी जानकारी भी देते जाते हैं, तो सेम वही आपको यहाँ पर करना है, presentation में आपको सारी जानकारी एक को भी खड़ा होना होता है, और आपको जानकारी देनी भी होती है, तो चलिए हम शुरू करते हैं, जान लेते हैं क्या होता है इसका layout और कैसे हम PowerPoint में अपनी जो design है, जो presentation है, उसको तयार करते हैं, लेकिन उससे पहले PowerPoint में आपको कोई भी slideshow अगर बनाना है, कोई भी presentation देन कि मुझे वहाँ पर क्या points बताने हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने Google Doc में कुछ data लिया है, और यह जो data है, वो जल ही जीवन है के ऊपर है, यहाँ पर हम जो presentation तयार करेंगे, वो करेंगे कि हम पानी को कैसे बचाएं, और पानी बचाना हमारे लिए क्यों जरू कि आपको presentation किस चीज पर बनानी है, तो यहाँ पर आप देखेंगे, शुरू से लेके आखिर तक मैंने जो मुझे presentation तग्यार करनी है, उसके लिए मैंने यहाँ पर एक database तग्यार किया है, जल ही जीवन है topic के ऊपर, तो आप चलिए शुरू करते हैं, यहाँ से हम इसे minimize कर द दिखती है, ऐसे यहाँ पर यह जो white color का area है, इसे हम कहते है slide, और यह जो slide है, इन ही पर हम अपना data तयार करते जाते हैं, जैसे और सभी softwares में होता है, यहाँ पर ऊपर corner में office button दिया गया है, जिसमें आपके basic जितनी भी commands है, open key, new key, save, save as, print key, वो सभी यहाँ पर दी गई ह जिन से आप अपनी slide show को यहाँ पर save कर सकते हैं, अब यहाँ पर आगर आप side में देखेंगे, जो home menu है इसका, उसमें आपके वही सारी basic चीज़े हैं, जो किसी भी data को तयार करते समय हमें, जरूरत होती है, तो यहाँ पर जो formatting के सारे tools हैं, वो दिये गए हैं, जैसे font का option य दिया गया है clear or formatting का, यानि अगर आप कोई भी अक्षर लिखकर, जैसे यहाँ पर मैंने लिखा, अभी मन new, और उसके उपर मैं कोई भी color या font apply करूँगा, इस तरह से, और अगर मैं क्लिक करता हूँ, तो वो पुरानी स्थिती में चला जाएगा, इसके बाद यहाँ पर bold, italic और underline का option है, एक option और भी नया यहाँ पर दिया गया है, text shadow, यह क्या होता है, मैं इसको थोड़ा सा आपको zoom करके दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर आप देखेंगे, जब हम text shadow का इस्तमाल करते हैं, तो आपके, जो आपने type किया है, जो भी text लिखा है, उसके नीचे एक lose or tight करने का option दिया गया है, यहाँ पर अगर आप very lose कर देंगे, तो आप देखेंगे, जो आपके letter है, उनके बीच में, जो जगह है, वो काफी बढ़ जाएगी, और इसे very tight कर देंगे, तो जो जगह है, वो बहुत कम हो जाएगी, साधन तोर पर हमें normal में इस्तमाल करते हैं इसको, इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे case change का option है, sentence case, lower case, upper case, तो यह आपको आपके, जो भी आप लिख रहे हैं, जो भी आप type कर रहे हैं, उसमें आपको बहुत help करते हैं, यह सारे option, सबसे शुरूआत में यहाँ पर एक नया option है, जो कि slides के लिए जोड़ा गया है, new slide, layout, reset और delete, इनको हम समझ लेते हैं, खास्तोर पर, तो यहाँ पर presentation देते समय, आप एक-एक slide दयार करते हैं, और एक के बाद एक slide की जो information है, उसको बदलते जाते हैं, यानि नई slide पर पहुंचते हैं, आप एक slide को बदलते हैं, और दूसरी slide पर आते हैं, जैसे कोई movie चल नहीं हो, कि आपने एक कहानी का एक हिस्सा पढ़ लिया, या किताब का एक कोई पन्ना पढ़ लिया, फिर अगला पन्ना आया, और आपने वहाँ पर और भी information आपको मिली, उसके बाद आपने दूसरा पन्ना पलटा है, इसी तरह से हम यहाँ एक-एक करके slides बनाते हैं, जि आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, तो टोटल नौ तरह के templates यहाँ पर हैं, पहला title slide का है, दूसरा title and content का है, तीसरा section header का है, तो इस तरह से कई जारे यहाँ पर दिये गए हैं, आप अपनी जरूरत के हैसाब से कोई भी template यहाँ से choose कर सकते हैं, तो मैं आपको दिखा देता ह तो यह इस तरह से बदल जाएगा, यहाँ पर आप ऐसे click करेंगे, देखिए, तो यह इस तरह से बदल जाएगा, नई slide अगर आपको नीचे लगानी है, यानि इसके नीचे एक और slide आपको लेनी है, तो बस आपको यहाँ पर जाना है, और जो भी आपको template सेलेक करना है, उ उसी template वाली जो slide है, वो आपकी उस slide के नीचे आजाएगी, इन slide को आपस में बदलना भी बहुत आसान है, आप एक slide को उठाके, ऐसे drag करके ऊपर यह नीचे ले जा सकते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले हम पहली slide को तयार करते हैं, तो आप देखें कि यहाँ पर जो layout है, व उसका layout बदल जाएगा, अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैंने पहले ही इसका database त्यार कर रखा है, वहाँ से मैं एक एक करके चीज़ें उठाता जाओंगा, ताकि type करने में जो लगने वाला समय है, वो बरबाद ना हो, तो यहाँ पर मैं चाता हूँ Google Doc पे, और जो select करके उसे बढ़ा सकते हैं, या घटा भी सकते हैं, तो मैंने text का size बढ़ा लिया है, और साथ में shadow भी लगा दिया है, अब यहाँ पर आपको subtitle देना है, आप चाहें तो दे दीजिए, अनिता इसको हटा दीजिए, तो यह आपकी पहली जो slide है वो तयार हो चुकी है, यान पर आपको duplicate slide का भी option मिलेगा, और new slide का भी option मिलेगा, तो अगर आप अगली जो slide है, वो सेम बिल्कुल ऐसी ही बनाना चाहते हैं, यानि इतना बड़ा आपका title रहे, और सेम ऐसे ही आपको एक line लिखनी हो, तो आप यहाँ से duplicate कर लीजिए, तो आप देखिए, इस तरह से ए add कराना है, तो अगला text है हमारा यह वाला, जल को सुरक्षद रखकर ही, जीवन की परिकलपना की जा सकती है, तो इसको यहाँ पर double click करके, मैं paste कर देता हूँ, अब देखिए, यह text box से जो text आप ऊपर चला गया है, तो आप इसको नीचे पकड़के भी खीश सकते हैं, आप आप चाहें, तो इसको center में रख सकते हैं, इसके लिए हमारे पास सारे option यहाँ पर दिये गए हैं, तो यह देखिए, यह text है, वो center में आ जाएगा, इसको आप चाहें, तो यहाँ से आप shadow दे सकते हैं, बोल्ले डेले कर ड्राइन कर सकते हैं, जैसा भी चाहें आप वैसा कर line है, इसको मैं copy कर लेता हूँ, और इस वाली slide पर paste कर देता हूँ, तो देखिए, यह कुछ इस तरह से यहाँ पर आ गया है, अब जो अगली slide है, वहाँ पर हम fact डालेंगे, तो यहाँ पर दुबारा से हम जाएंगे, new slide पर, अब यहाँ पर हम two content वाली slide लेंगे, और देख लेते जाएंगे कि मैं क्या क्या चीज़ें यहाँ पर कर रहा हूँ, ताकि आपके काम में आएं, यह देखिए, तो यह हमने एक fact लिखा, और इस से चुड़ों और भी कुछ fact हम यहाँ पर लिखेंगे, यानि यह वाले, इनको थोड़ा सा हम छोटा कर लेंगे, यह देखि तो यहाँ पर अभी हमने तीन तरह की slide भी मनाई, अब यहाँ पर हमें चित्र लगाना है, तो यहाँ पर आप कोई भी slide या कोई clip art या कोई भी चित्र इंसर्ट कराने के लिए बस उसके icon पर आपको click करना है, click करते ही, जो भी option आपने select किया होगा, वो यहाँ पर उसके option आ कोई भी शब्द डाल कर, जैसे मैंने search for water के लिए किया है, आप उससे जुड़ोई clip arts को search करा सकते हैं, अब यहाँ पर मैं clip art लगाने वाला हूँ, क्योंकि मेरा topic जल ही जीवन है, तो मैं जल से related कोई भी एक clip art यहाँ पर add करूँगा, आप देखिए यहाँ पर मैंने एक प दोबारा से एक नई slide का जो template है, वो select कर सकते हैं, फिलाल मैं यही template रखूँगा और आगे बढ़ जाओँगा, अब यहाँ पर हम आगे देखेंगे कि हमारे पास क्या है, कैसे रोकें, यहाँ से हम इसे ले लेंगे, click करेंगे कैसे रोके पर, और यहाँ पर दोबारा से हम पानी का एक कोई photo लेंगे, तो चलिए है यहाँ पर हमने पानी की बून ले ली है, और हमारे जो fact है, उनको हम उठा लेते हैं दोबारा से, यहाँ से copy कर लेते हैं, और यहाँ पर paste कर देते हैं, तो आप देखेंगे क्योंकि मेरा जो data था वो बढ़ा था, लेकिन फिर भी वो सही तरीके से यहाँ पर आ गया है, अगर थोड़ी बहुत जगे बचे, तो आप यहाँ पर जो text का size है, उसको बढ़ा सकते हैं, तो अभी यहाँ पर कुल हमने 5 slides सिगार की हैं, एक एक करके देख लेते हैं, सबसे पहली slide है जली जीवन है, और दूसरी जो slide है वो यह है तीसरी slide यह है कि परत्वी पर कितना पानी है और कितना हमारे पीने लाइक है, चौती slide है कि क्या-क्या हो रहा है पानी को लेके, और पांच भी जो slide है वो हमने बनाई है कि इसे कैसी रोके हैं, तो यह जो सारे facts हैं वो हमने यहाँ पर ले लिए हैं, और पांच और slide हमने त अब यहां पर आप नीचे देखेंगे तो नीचे आपको कुल तीन आप्शन मिलेंगे एक तो पहला है नॉर्मल पर चले जाते हैं और तीसरा आप्शन पर हम क्लिक करते हैं तो जो भी आपने अब यहां पर बनाया है वो एक स्लाइड शो के रूप में आपके सामने चलना शुरू हो जाएगा तो चलिए क्लिक करते हैं तो आप देखें पहली स्लाइड आ गई अब जब आप माउस से क्लिक करेंगे या अपने कीवोड के एरो की को को दबाएंगे तो आपकी अगली स्ल लगाने के लिए आपको दुबारा से एरो की को क्लिक करना होगा या माउस के बटन को क्लिक करना होगा को जिस तरह से फिर उसके बाद फिर से आप क्लिक करेंगे तो अगली स्लाइड आ जाएगी और फिर से अगर आप क्लिक करेंगे तो उसके आगे की या लास्ट आजाएगी दुबारा से क्लिक करने पर जो slide show है वो end हो जाएगा उपर आपको लिखा हुआ दिख जाएगा और एक और click जब आप करेंगे तो आप slide show से बाहर आजाएगे तो यह इतना था slide show बनाने का तरीका और simple उसे चलाने का तरीका अब आगे देखते हैं कि आगे हम इस आट है तो यह सारी चीज़े हैं वो आप अपने slide show में enter करा सकते हैं यानि डाल सकते हैं पिक्चर के लिए आपको बस यहां पर click करना है अपने computer से कोई भी picture आपको लेनी है तो मान लीजिए यहां से मैं ले लेता हूँ इस question mark को और यहां से insert करा देता हूँ तो आप देख अब आप इस पर click करेंगे तो इस से जुड़ हुए जितनी भी formatting के option है वो आपको ऊपर यहां पर दिखने लग जाएंगे जैसे brightness है, contrast है, compressed picture है, change picture है, reset picture है या इसके लिए कोई भी अगर आप frame लगाना चाहते हैं तो वो भी आपको यहां पर दिख जाएगा देखिए मैं एक ही frame में, इसके चारों तरफ एक round frame बना दिया है, तो इस तरह से ही सारी option आपको यहां पर बिल जाएंगे, आप जो भी option इस picture पर लगाना चाहें, वो लगा सकते हैं, इसके बाद में आप यहां पर देखेंगे, आपको photo album लगाने का option में लिएका, clip art अभी हमने लगाई अभी थी, shape का option है, यहां पर आप कोई भी arrow है, आपको कोई भी bracket लगाना है, कोई भी आपको circle बनाना है, तो आप एक second में बना सकते हैं, बहुत आसान है, आपको कुछ भी करने की जरूद नहीं है, आपको click करना है, पकड़ के आपको कीच देना है, और यह आप text के ऊपर नीचे भी लगा सकते हैं, इसको भी लगाने का तरीका बहुत आसान है, कि आप जाएंगे format में, और यहां पर आपको यह चार option मिलेंगे, यानि bring to fund, send to back, और जैसे आप send to back पे click करेंगे, तो यह जो circle है, यह आपके text के पीछे चला जाएगा, तो यह बहुत आसान तरीका ह कोई भी object आपने text के आगे है, पीछे भी लगा सकते हैं, तो insert का जो पूरा section है, वो आप समझ गये होंगे कि कैसे apply करते हैं, इसके साथ में अगर आपके पास कोई movie clip भी है, तो भी आप अपने slide show में उसको लगा सकते हैं, लेकिन मैं कहूंगा कि जितना slide show आपका simple होगा, उतना ज्यादा आपको समझाने में आसानी होगी, आप ऐसा ना कर देंगे, उसको बहुत जादा भर दें, कि जो slide show जब आप presentation करें हैं, तो लोग आपके slide show को ही देखते रहे, slide show बनाया सिर्फ इसलिए जाता है, कि वहाँ पर जो आप fact है, उसको दिखा पाएं, बाकी सारी बात आपको बतानी है, तो वो एक best presentation होती है, इसके बाद में यहाँ पर आपको design का option मिलेगा, अगर आपको लगता है कि आपके slide show बहुत साधा simple है, यहाँ पर को colorful नहीं है, तो आप यहाँ से simple दिएगे, जितने भी colors हैं, उनको ले सकते हैं, तो यहाँ पर अगर मैं किसी इस भी color को select करूंगा, तो मेरा पूरा slide show जो है, उसी color की theme में convert हो जाएगा, यहाँ पर मुझे किसी भी text को fill नहीं करना है, यहाँ पर मुझे background color नहीं लेना है, आप देखिए, अगर मैं आगे की slides आपको दिखाऊंगा, तो सारी slides जो है, वो उसी color के theme में convert हो जाएगी, द कोई भी यहाँ से option select कर सकते हैं, कोई भी यहाँ से theme यह template ले सकते हैं, उसी के साब से आपके font का color, आपके slide show के जितने भी text color है, formatting है, background color है, वो अपनी आप बदल जाएगा, अब यह आपको दिमाग में रखना है, कि आपका जो slide show है, आप किस color, किस theme का रखना चाहते हैं, जिससे वो ज़्यादा effective हो, मेरा तो यही कहना है, कि आप simple से simple रखें, लेकिन आप अपनी मर्जी के साब से, जो color, जो template, जो भी लेना चाहते हो, वो यहाँ से select कर सकते हैं, तो यह तो हो गई color और template की बात, इसके बाद यहाँ बद जो 30 option आता है, वो आता है, animations का, यह भी बहुत important होते हैं, आपकी slide show को effective बनाने में, आप animation यहाँ पर दो तरके होते हैं, पहली एक slide से जो दूसरी slide show पर जाने वाला animation है, वो और दूसरा आपके text animation, यानि आपका जो text है, वो आपके slide show पर कैसे आता है, तो मैं आपको बहुत अच्छी बात बता देता हूँ, कि जि दिखाने में भी आइसानी होगी, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, हर text पर animation लगा देते हैं, हर चीज पर इतना animation लगा देते हैं, कि वो बस घूमता ही रहता है, चलता ही रहता है, तो उसमें मजा नहीं आता है, जितना सादा simple आप इसको रखेंगे, उतना जादा यह effective रहे तो यहाँ पर आप देखेंगे कैई तरह के animation होंगे, वो मैं आपको भी दिखाता हूँ कैसे बदलेंगे, यहाँ पर मैं इस पर click कर देता हूँ, तो आप देखेंगे जब एक slide से दूसरी slide पर हम जाएंगे, तो यह जो fade वाले effect है, वो आएगा, देखिए, यह देखिए, क जो भी आपको animation अच्छा लगे, आप उसको select कर लीजे, तो यहाँ से मैं इसे select कर लेता हूँ, और इसके बाद में यहाँ पर आपको option मिलेगा, apply to all का, यहाँ पर एक option और भी है, यहाँ पर आप animation के साथ में sound भी add कर सकते हैं, यहाँ पर arrow की sound दी गई है, bomb की sound दी गई है, camera की sound दी गई है, अलग-अलग sounds की यहाँ पर दी गई है, click की sound है, coin की sound है, अगर आप रखना चाहते हैं sound तो रख सकते हैं, नहीं तो आप बिना sound के भी एक बहुत अच्छा slide show यहाँ पर बना सकते हैं, साथ में जो आपकी speed है, वो दी गई है कि कितनी जल्दी यह एक slide से द दूसरी slide, तो जो effect मैंने लिया था, वो effect यहाँ पर जोंकातियों आ रहा है, और slide show पूरा चल रहा है, इसके बाद यहाँ पर जो अब अगला animation आएगा, वो animation आएगा आपके text के लिए, तो यहाँ पर हमें option मिलता है custom animation का, और custom animation हमें यह power देता है, कि हम अपने हर text पर जो भी आपने text box, यानि यह जो text है, और इसके 4 और अब यह बना हुआ जो box है, वो select कर रखा होगा, उस पर वो animation apply हो जाएगा, तो पहली slide पर मैं आपको apply करके दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपको मिलेंगे 4 तरह के option, यह motion path है, इसको मैं अपने slide show में बहुत इस्तमाल क जैसे fly in, इस पर click करेंगे हम, आप देखिए आपका text fly होके आया, और fly जब होके आएगा, तो क्या start होगा वो आपकी mouse की click पर, या आपके previous text के उपर, इसके बाद वहाँ कहां से आएगा, bottom से आएगा, left से आएगा, right से आएगा, top से आएगा, उसकी positions दी गई है, जैसे left से लाना चाहूं, तो left से भी आजाएगा, इसके बाद में यहाँ पर speed दी गई है, वो किस speed से आपके slide में enter करेगा, तो यहाँ पर very slow है, slow है, medium है, very slow पर एक बार देख लेते हैं, यह देखिए कुछ इस तरह से आएगा, एक बार इसको very fast पर देख लेते हैं, यह पर लगा दिया, पूरा जो line है उस पर लगा दिया, अगर अलग अलग हमें लगाना है, तो क्या करना है, आपको यहाँ पर इसके नीचे यह जो line मिलेगी, text वाली इस पर जाना है, और यहाँ पर यह जो arrow है, इस पर click करना है, और यहाँ पर effect option आपको मिलेगा, इस पर जान तो यहां पर fly in के लिए आपको कई सारे option मिलेंगे जैसे effect कहां से आएगा और कहां पर जाएगा तो अगर आप चाहते smooth start हो और smooth end हो तो इसको यहां से click लगा सकते हैं बड़े आराम से आएगा और आराम से खतब होगा यहां पर आप sound लगा सकते हैं आप जो भी sound लगाना चाहें इसके बाद animation के बाद क्या होगा after animation क्या होगा color बदलेगा तो आप color बदल सकते हैं click करके एक बार देख लेते हैं करते हैं यह देखिए color बदल गया animation होने के बाद में दुबारा से जाते हैं effect option पर इसके बाद में यहाँ पर दिया गया है animated text तो यहाँ पर option मिलेगा all at once का यानि अभी क्या हो रहा है कि पूरा जो text box है वो एक साथ में आ रहा है आप अगर चाहें तो एक-एक शब्द करके ला सकते हैं या एक-एक letter भी आप महाँ पर ला सकते हैं इसको open करेंगे तो यहाँ पर आपको दो option और और मिलेंगे by word और by letter तो by word अगर आप select करेंगे तो पहले एक-एक शब्द आएगा पहले जल आएगा फिर ही आएगा फिर जीवन आएगा फिर है आएगा देख लेते हैं इससे select करते हैं okay करते हैं देखिए इसको मैं fast है slow कर देता हूँ तब आपको दिखाई देगा यह देखिए यह देखिए एक-एक करके सारे जो text है वो enter हो रहे हैं अब हम letter wise करके देख लेते हैं इसको तो यहाँ पर जाते हैं effect option पर जाते हैं और by letter अब यहाँ पर delay between letter भी लिखा है केवल 10 percent है इसको अगर हम hundred percent करेंगे तो पहले एक शब्दा है उसके बाद ही अगला शब्दा आएगा okay कर दिया और थोड़ा सा मीडियम चलाते हैं देखिए एक शब्द आएगा रुकेगा उसके बाद दूसरा शब्द आएगा रुकेगा उसके बाद तीसरा आएगा वो रुकेगा इस तरह से यह सारे शब्द आएंगे तो अगर आप ऐसा कुछ करना चाहते हैं अपने slide show में तब आप इस option का इस्तेवाल करिएगा वरना मत करिएगा यहाँ पर आपको एक option और मिलता है exit कैसे करेगा आपका word यानि slide पर आगे चला जाए तो fly out का option है box का option है check board का option है तो यहाँ पर आपको कही option मिलेंगे यहाँ पर भी हम fly out ले लेते हैं click करके open करते हैं देखिए आपका जो letter था वो बाहर चला गया तो बाहर सब play करके देखते हैं यह देखिए तो एक साथ में आप अपने slideshow पर कई सारे effects लगा सकते हैं यहाँ पर आपको effect की आपको संख्या दिखती जाएगी मैं एक effect और लगा के दिखा देता हूँ आपको यह देखिए जैसे मैंने लगाया दूसरा तो आपको यहाँ पर दिख गए दो effect अभी हमने इस पैपलाई क इस तरह से आप अपने पूरे slideshow पर जितने effect लगाना चाहें उतने effect लगा सकते हैं आपके उपर depend करता है लेकिन मैं फिर भी last पर आप से कहूंगा कि आप जितना simple रखेंगे उतना आपको slideshow बहतर बनेगा तो इस तरह से आप अपने text के बीच में और slide के बीच में जो animation है वो लगा सकते हैं अप चलते हैं अपने अलग अप चलते हैं अपने अगले menu पर तो यहां पर आपको option मिलता है slideshow का तो यहां पर जो पहला option आपको मिलता है वो है from beginning यानि अगर शुरूआ से अपने slideshow को आप देखना चाहते हैं तो यहां पर click कीजिए या फिर अपने keyboard से F5 को प्रेस कीजिए F5 अगर आप प्रेस करेंगे तो शुरूआ से आपका जो slideshow है वो चलना शुरू हो जाएगा अगली slide बदलने के लिए आप mouse से click कीजिए या फिर आप अपने keyboard की arrow key से आगे बढ़ाईए slideshow को बीच में ही बंद करने के लिए keyboard बार दिये गए escape button को प्रेस कीजिए तो slideshow बीच में ही बंद हो जाएगा इसके बाद यहाँ पर दूसरा जो option है वो है from current slide यानि जो भी slide आपने खोल रखी है अगर आप उसको fully screen करके देखना चाहते हैं या फिर slideshow की तरह चला कर देखना चाहते हैं तो shift के साथ में F5 को press कीजिए इस तरह से जो भी slide है आपकी वो आपको दिख जाएगी क्या animation उस पर आ रहा है कैसी background लग रही है और escape दमाने के बाद आप उसे बंद कर पाएंगे तो यह दो basic चीज़ आप जान लीजिए को बा यहाँ पर आपको आपकी जितनी भी slides होंगी वो दिख जाएंगी देखिए हमने मान लीजिए 10 slides तयार की और हम यह चाहते हैं कि 10 में सिरु 5 ही हम वहाँ पर जो भी presentation देने जा रहे हैं वो वहाँ पर दिखाई दें और उसके अलाबा बाकी जो slides है वो हमें दिखाई ना दे तो यहाँ पर आप उन 5 slides को या 4 slides को या 2 slides को select कर सकते हैं यहाँ पर आपको click करना है इधर add करना है तीसरी को लेते हैं फिर से add कराते हैं और चौते को लेते हैं add करा देते हैं अब यह यहाँ पर जो slides हैं एक, दो, तीन और slide number 4 हमने यहाँ से 4 slides है नहीं है और यहाँ पर ज और यहां पर आपको दिखाए देगा शो का बटन, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, तो आपकी जो चार स्लाइड आपने ली थी, वो आपको यहां पर दिखने लग जाएंगी, बाकी जो बीच वाली स्लाइड थी, वो हट जाएगी, देखिए कुछ इस तरह से, वो सकते हैं, इसके बाद आपको अगला ऑप्शन मिलता है, सेट अप स्लाइड शो का, जब आप इस पर क्लिक करेंगे, तो आपके स्लाइड शो के बारे में जो सारी जानकार ही है, जो सारी सेटिंग है, वो यहां पर दिख जाएगी, अब देखिए, बहुत सारे लोग स्लाइ पर दिया गया है, जो आप स्लाइड शो दिखाएंगे, वो फुल स्क्रीन होगा, तो आप इस पर जो रेडियो बटन है, वहां पर आप उसको सेलेक्ट करेंगे, दूसरा ऑप्शन है, इंडुविजल किसी विंडो में दिखाई देगा, तो यहां पर यह जो ऑप्शन है, अगर आप कियोस्क में, यानि किसी टच स्क्रीन पर आपने भी स्लाइड शो को दिखाना चाहते हैं, तो आप इस ऑप्शन को इस्तमाल करेंगे, यह जो ऑप्शन है, यह बहुत अच्छा ऑप्शन है, अगर आपने कोई ऐसा स्लाइड शो तैयार किया है, आप चाहते हैं, रहते हैं कि वो आटोमेटिक चलता रहा है एक लूप में, यानि पहली स्लाइड आए, दूसरी आए, तीसरी आए और तीसरी के बाद अपने आप पहली आजाए, जैसे आपने देख को किसी फ्लाइड चलता रहता है, पहले ऐड आता है, उसके बाद दूसरा आड आता है, तो लूप में चलते रहते हैं वो तो यह जो option है यह loop का option है कि आप यहां से इसको select करेंगे और उसके बाद आपने अगर automatic timing select कर रखी अपने slide show की जैसे आपने mouse की click नहीं select कर रखी अगर अगर कर रखा है और आपने यह option यहां पर select कर लिया आपका जो slide show है वो continue चलता रहेग बिना escape button को दबाए जब तक आप escape button नहीं दबाते हैं तब तक वो slide show नहीं रुकेगा तो आपके school में कोई ऐसा आप प्रोग्राम कर रहे हैं और वहां पर आप किसी display पर दिखाना चाहते हैं और वहां पर आपके बस कोई बंदा नहीं है बठाने के लिए तो आप यहां पर एक ऐसा slide show तयार कर दीजे वहां पर जरूरी जरूरी बात हैं चलती रहेंगी और एक loop में वो घूमती रहेंगी यह एक add जैसा वहां पर चलता रहेगा और यह जो सारी process होगी वो automatic होगी लोग देखकर impress भी हो जाएंगे इसके बाद यहां पर slow slides का option है तो यह जो option है यह ब और वही चलनी शुरू होगी उसके लावा कोई भी नहीं चलेगी वही चलेगी तो यह एक बहुत भेतरीन option है आप इसको ले सकते हैं तो यहां से यह मैंने सारी आपको चीज़ें बता दी है कि किस किस तरह से काम करती है अब इसके बाद यहां से से okay कर दीजे okay करने के कि उसके क्लिक करें तो यह सब कुछ ना खुले एड़ेट करने वाला option या जो भी सारे option आ रहे हैं वो ना खुले सीधे सीधे presentation open हो जाए तो यहां पर आप जाएंगे save as के option पर जाएंगे तो यहां पर आपको एक option मिलेगा powerpoint show जब आप इस powerpoint show में अपनी किसी भी file को save करत देता हूं और यह देखे save हो गया तो क्या होगा कि यह जो file अभी मैंने बनाई है वो open ही नहीं होगी सीधे जो presentation है वो open हो जाएगी कहीं भी डबल क्लिक किया और आप देखे full screen जो presentation है वो चलनी शुरू हो जाएगी तो होता क्या है कि जहां भी हम presentation देने जाते हैं वहां हम लोगों के सामने पहले अपनी file को open करते हैं और उसके बाद में फिर presentation को कहां से शुरू करना है वहां पे जाते हैं तो यह थोड़ा सा unprofessional लगता है अब चूंकि आपने presentation तयारी कर रखा है तो सीधे सीधे आप जाके presentation को एक movie की तरह चला सकते हैं escape जब आप प्रेस करेंग और भी videos लेकर आएंगे tips और tricks लेकर आएंगे जिससे आप और भी बहतरी इन तरीके से अपनी presentation को तयार कर पाएंगे तो चलिए सबसे पहले access का basic जान लेते हैं यहाँ पर हमारे पास है access 2007 और जब आप इसे open करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का view दिखाई देगा यहाँ पर आपको कुछ template दिखाई देगे यहाँ पर new blank database का option दिखाई देगा और यहाँ पर open recent database का option दिखाई देगा जब आप access में कोई भी file create करते हैं तो वो file नहीं होती है उसे database कहते हैं जैसे के Excel में spreadsheet कहते हैं और MS Word में उसको file बुला जाता है document बुला जाता है इसी तरीके से access में उसको database बुला जाता है तो यहाँ पर आप कोई भी नई file अगर बनाएंगे तो उसे database कहा जाएगा तो यहाँ पर आपको नई file बनाएंगे option मिलेगा blank database तो इस पर आप click कीजी जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो आपको यहाँ पर side में एक option दिखाए देगा file name का तो जो भी file name अपने database को देना चाहते हैं वहाँ इस को एक नाम दे दीजिए जैसे कि हम यहाँ पर दे देते हैं mbg तो यह जो file है यह आपके by default my document में जाकी save होगी अगर आप कहीं और इसे save करना चाहते हैं तो आप इस folder के आगन पर click किजी और इसको save कर लिए तो हमें इस sheet view तो यह जो view है वो data sheet view है इसके लाब एक view हो हमें और यहाँ पर दिखाई देता है वो है design view अगर आपने Excel में काम किया हो तो same यह जो view है यह Excel की तर आपको यहाँ पर दिखाई देगा और Excel में भी काम करते में हम table बनाते हैं और जब हम data feed करेंगे data की entry करेंगे तो भी हम table में ही करेंगे जो table है वो सबसे बढ़िया तरीका होता है किसी भी data को collect करने का data को enter करने का तो आप यहाँ भी access में भी आप data को table में ही enter करेंगे तो सबसे पहले हम यहाँ पर table बनाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर हमने अभी खोला हुआ है data sheet view इस view को तो आप चले जाएजेए Design View में, Design View सबसे बेटर होता है किसी भी Table को या Form को बनाने के लिए, जब आप Design View पर क्लिक करेंगे तो यह पूछेगा Table Name, तो हम जो Table बना रहे हैं, हम जो Data Collect करेंगे, आपको सबसे पहले ध्यान में रखना होगा कि कौनसी Table में आप Data Collect करना चाहते हैं, याप किस चीज़ का Data Collect करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर कर लेते हैं, एक Office का Data Collect, तो हम यहाँ पर score लिख देते हैं, Office Data, इसे यहाँ से OK कर देते हैं, तो जैसे यह आप इसे यहाँ पर OK करेंगे तो जो Office Data की Table है, वो यहाँ पर Create हो जाएगी, अब आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है, जैसे हम Excel में Column बनाते थे, तो यहाँ पर भी हम Column ही बनाएंगे, और Column और Raws में Data को Feed करेंगे, लेकिन यहाँ पर हम Columns को कहते हैं, Field, और जो Data आप एंटर करेंगे, उसे हम कहते हैं, यहाँ पर Record, तो यह दो चीज़ आपको दिमाग में रखनी होगी, कि आपको यहाँ पर Field बनाने है, टेबल के लिए, जैसे आप आप Excel में बनाते थे, उपर Data का Header जो Type करते थे, वो यहाँ पर Field Name है, और यहाँ पर इन Fields में जो Data एंटर करेंगे, उसे हम बोलेंगे Record, तो सबसे पहले, जो Field Name है, यहाँ पर आप देखेंगे, चाबी बन गई है, तो यहाँ पर हमें जो Field दिया गया, सबसे पहले वो दिया गया ID, और उसके सामने हमें, जो Data Type है, यानि कि जो ID है, वो किस प्रकार की होगी, आपको पता होगा, एक्सेस में हम हर सेल को अलग यानि, आप अगर खोल के देखेंगे, तो यहाँ पर Text है, Memo है, Number है, Date and Time है, Currency है, Auto Number है, Yes or No है, Hyper Link है, Attachment है, और Look Up Wizard है, तो एक एक करके हम इन सब के बारे में जानेंगे, तो ID का मतलब यह है, यहाँ आपकी सबसे पहला ID Number जो भी Series के साथ में चलता जाएगा, यानि आप ए देते है, Name, मानि हमें एक Office के कुछ Employees है, उनका Data यहाँ पर Feed करना है, और जो Name वाला Data है, वो हमें Text Format में लेना है, तो यहाँ पर हम Text को Select कर लेंगे, तो इतना करने के बाद हम इसे देख लेते हैं, कि यह जो Data है, वो Data Sheet में किस तरीकी Center होगा, तो यहाँ पर चले जाते है आप देखें, आप जैसे ही नाम डाला तो यहाँ पर ID अपने जनरेट होके आगई, एक आप जैसे ही Tab या Enter का बटन दबाएंगे और नया नाम एंटर करेंगे, तो आप देखेंगे कि Access द्वारा उसे एक नई ID यहाँ पर दे दी जाएगी, अब देखते हैं कि दुबारा ह हम दे देते हैं Text, इसके बाद दाल देते हैं आपर Address और Address को भी हम यहाँ पर दे देते हैं Text और इसके बाद में दालते हैं City और City को भी यहाँ पर हम दे देते हैं Text इसके बाद हम ले ले लेते हैं आपर Mobile Number या Phone Number और Phone Number को हम यहाँ पर लेंगे Number Format में इसके बाद में email id और email id को आप लेंगे यहाँ पर hyperlink format में यानि जब आप email id को feed करेंगे तो उस पर click करके आप सीधे उसको mail कर पाएंगे तो इस तरीके से आपने यहाँ पर जो office के employees का data है उसके लिए आपने यहाँ पर 1,2,3,4,5,6,7 जो field है वो यहाँ पर generate कर दिये हैं अब कुल मिलाकर आपने 7 field यहाँ पर generate कर दिये हैं इसको हम कर देते हैं save और दुबारा हम जाते हैं data sheet view में आप देखेंगे वो 7 field यहाँ प देते हैं यहाँ पर address डाल दीजिए यहाँ पर city का option आ गया तो यहाँ पर भी city दे देते हैं mobile number दे देते हैं इसके बाद में email id डाल देते हैं आप देखेंगे कि जैसे ही हमने यहाँ पर email id एंटर की है तो वो अपने आप hyper link में convert हो गई और वहाँ पर mail to का option आ रहा है आप इस पर जैसे ही click करेंगे तो आप सीधे सीधे इस विक्ति को या सीधे सीधे इस email id पर mail कर पाएंगे यहाँ पर option मिल जाएगा mail करने के लिए आप subject डालेंगे यहाँ पर आपको जो भी आप उसको यहाँ पर दिया गया है attachment का तो यहाँ पर आप कोई photo या कोई file भी हाँ पर attach कर सकते हैं city में आप चाहते हैं के बार बार आपको एक ही city फीड ना करने पड़े मानिए 10 लोग आगरा में रहते हैं तो आपको बार बार आगरा टाइप ना करना पड़े तो आपको यहाँ पर आप देखेंगे कि आगरा बाई default यहाँ पर आ जाएगा आप अगली entry जैसे ही करेंगे जैसे हम यहाँ पर अगली entry गई तो आगली entry में भी यहाँ पर आपने आप आगरा आ गया तो इस तरीके से default value भी आप अपने sheet के लिए यहाँ पर रख सकते हैं उसके बाद में आप चाहते हैंगे अपर drop down menu आजाए तो उसके लिए आप text के बजाए यहाँ पर select कीजिए look up wizard को और look up wizard में यह second option है I will type in the value that I want इस पर click कीजिए next कीजिए और यहाँ पर उन सभी शहरों के नाम type कर दीए जितने भी शहर आप यहाँ पर चाहते हैं तो यहाँ पर हम एके कर कर देते हैं तो आप हम यहाँ पर यह जो तीन शहर है हम नहीं पर इनको type किया है इसके बाद इसे next करते हैं और हम इसे नाम दे देते हैं city का यहाँ पर एक option आपको और मिलता है allow multiple value तो अगर आप चाहते हैं कि एक से ज्यादा शहरों में रह रह रहा है तो आप इसको select कर सक अब दुबारा से आप जाईए data sheet view में अब आपको यहाँ पर option दिखाए देगा drop down menu का यानि आप एक साथ जो है कोई भी शहर यहां select कर सकते हैं आपको बार-बार type करनी के आवशकता नहीं पड़ेगी इस तरीके से आप यहाँ पर table बना सकते हैं आप हम attachment लगा के देख ल आप यहां से इसको select कर सकते हैं और इसको open कर दीजे कि यहां से add करा दीजे तो आप देखेंगे कि इस record के सामने यहां पर जो attachment है वो attach हो गया है अब यहां पर आप सभी records को एक एक करके चला के देख सकते हैं यहां पर search करने का भी option दिया गया है अब इस data sheet के लिए या टे आप प्योग करते हैं और access में तो form बहुत ही अच्छी तरीके से बनाया जा सकता है तो इस table के लिए form बनाने के लिए आप जाएंगे अपने ribbon में और जो create tab है उसमें क्लिक करेंगे यहां पर आपको form का tab दिखा ही देगा और form के tab में आपको form और multiple items जैसे बहुत सारे option दिखाए देगा form design का option दिखाए देगा और more form का option भी दिखाए देगा इसके साथ में आपको यहां पर दिखाए देगा form wizard तो यह कैसे अलग-अलग चीज़े काम करती हैं इसको समझना बहुत ज़रूरी है तो सबसे पहले हम click करते हैं form वाले option पर जब आप form पर click करेंगे तो access अपने आप आपको automatic एक form generate करके देगी आप देखेंगे आप जिस तरीके से आपने टेबल बनाई थी उसी तरीके से उसी series में हाँ पर एक form generate होके आ गया है और इस समय यह जो form आपको दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है आपको layout view में यहां पर तीन तरीके के view है form को देखने के लिए एक है form view एक है Layout view और एक है design view तो layout view में आप इसके उपर के जो color है जो नाम है जो इसके design है अगर आपको column को छोटा बढ़ा करना है तो आप वो सारे काम layout view में कर सकते हैं और design view में भी आप इन कामों को कर सकते हैं लेकिन layout में आप जो color संभेंधित अब इसको貌ंग चैंज करना है और भी कोई चीज करनी है तो वो काम आप वहाँ पर कर सकते हैं तो फिलाल हम ले आउट वियू को देख लेते हैं यहाँ पर आईडी आ गया है यहाँ पर जो आपने नाम लिखा तब हुआ गया है आप इसको यहाँ से डबल क्लिक करके चेंज कर सकते हैं, और यहां पर लास्ट नेम है, यहां पर एड्रेस है, यहां पर सिटी है, और आप देखेंगे वही कॉमबो बॉक्स को पिछले वीडियो में आपको बनाना सिखाया था, वो आ गया है, फॉन नंबर के लिए अलग यहां पर टेक्स बॉक् तो जैसे पिछले वीडियो में हमने एक अटेच्मेंट भी लिया था, उसके लिए भी यहां पर एक अलग बॉक्स बन गया है, अब इसको हम देख लेते हैं एक बार फॉर्म व्यू में, तो आप देखेंगे फॉर्म व्यू में, इस तरह के बल टैप दबाने से ही आप यह और यह बटन है next record करने के लिए, और नया record जब आप बनाएंगे तो यहां पर आपको दिया गया है यह बटन, आप इस बटन को दबा कर एक नया record बना सकते हैं और सीधे सीधे वहां पर data की entry कर सकते हैं, आप देखेंगे यह इस तरीके से होता है, और यहां पर आप city को select कर लेंगे, यहां पर आप email id डाल सकते हैं और फोटो को attach करने के लिए आपको इस पर double click करना होगा, और यहां पर आप सीधे सीधे किसी भी फोटो को attach कर सकते हैं, तो इस तरीके से यह जो आपका form है वो काम करने लगता है, तो अभी यह proper form नहीं है, proper form बनाने के लिए, डिज लिस्ट जो आपने टेबल में बनाई थी, अब इस जो form को हम ले जाते हैं, डिजाइन व्यू में, और डिजाइन व्यू में यहां पर आपको मिलेगा इस तरीके का व्यू, यहां पर आपको बहुत सारे option दिखाए देंगे, जिसमें text box है, label है, button है, यहां पर दे रखे हैं combo box कई तरीके के कुछ ticks option दे रखे हैं, कुछ pictures दे रखी है, attachment के लिए अलग option दे रखा है, तो एक एक करके इनको इस्तमाल करके देखते हैं, तो हम यहां पर double click करते हैं, ID पर, तो आप जैसे ही इस पर double click करेंगे, यहां पर देखिए ID के लिए एक box आ जाएगा, तो आप इ जैसे आप चाहें, उसको खिसका सकते हैं, इसके बाद last name, address, city, phone number और email ID, तो इस तरीके से हम ने इसको एक करम में लगा लिया है, और यहां पर आपको left, right और center के option दिखाए देंगे, जो इसके अंदर का font है, उसको left, right या center कर सकते हैं, यहां पर देखिए हम इसको ठीक से लेते हैं, यह हमने, सभी जो हमारे पास option थे, उनको ठीक से लगा लिया है, अपने हसाब से, अब यहां पर हमें और भी कुछ option दिखाए देते हैं, यहां पर दिखता है हमें button का option, तो यह बहुत बहतरीन option है, जो नीचे आपके पास option थे, जो button दिए गए थे, उससे कहीं ज्यादा बहतर है, तो आप यहां पर simple इस button को लीजिए, और यहां पर इसको, जैसे आप painting में paint बनाते थे, उसी साब से इसको यहां पर पकड़ के लिए का command, तो यहां पर जो command है, वो record navigation की है, record operation की है, form operation की कुछ commands यहां पर दे रखी है, तो यहां पर कई तरीकी के command दे र go to first record, जो button आपको नीचे दिखाई देता है, तो यहां पर आप click करेंगे, इसको next करेंगे, आप अगर यहां पर इसको text लिखना चाहते है, बटन के ऊपर यह देना चाहते हैं, कि आप first record पर जाईए, या हिंदी में कुछ लिखना चाहते हैं, तो आप यहां पर लिख सकते हैं, अनित, आप यहां से कोई picture select कर लिजे, इस तरीके का arrow button है, जो कुछ भी है, और इसको next कर दीजे, यहां पर command 7 की नाम से, यह button save हो जाएगा, इसको finish कर दीजे, आप देखिए, एक छोटा सा button यहां पर बन गया है, इसी तरीके से आप दूसरा button बना सकते हैं, यहां पर यहां पर हम इस button को बनाएंगे last record के लिए, इसी तरीके से उसको click करते जाएंगे, यह देखिए, यहां पर जो last record के लिए एक button बन गया है, इसको आप जहां चाहें, वहां पर खिसका के set कर सकते हैं, और हम यहां पर एक button और बना लेते हैं, जो की होगा हमारे next record के लिए, यहां पर आप देखिए next record के लिए एक option दिया गया है, इसको भी आप जट से तयार कर लिजिए, यह हो गया next के लिए और इसी तरीके से हम बना लेते हैं, एक button previous record के लिए यह देखिए, यहां पर एक button previous record के लिए हो गया है, इन button को आप अपने हिसाब से कहीं भी set कर सकते है अब यहां पर एक button की और कमी है, और वो button आपको चाहिए new record के लिए, यहां निया record अगर आप बनाना चाहते हैं, तो आप कहां पर click करेंगे, तो यह button हम थोड़ा सा बड़ा बना लेते हैं, और यहां पर एक option आपको मिल जाएगा record operation का, यहां पर जब आप जाएंगे तो आपको यहां पर कई सारे और option दिखाए देंगे, इस button के लिए action दिखाए देंगे, जिसमें add new record, delete record, duplicate record, print record, save record और undo record जैसे option है, तो यहां पर आप के लिए जो सबसे अभी पहला button है, वो है add new record का, तो आप इसको बना लीजे, यहां पर आप लिख भी सकते हैं, pencil का निशान भी बना सकते हैं, और go to new का भी कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे, उस पर आप क्लिक कर दीजे, तो हम यहां पर एक जो button बना रहे हैं, इसको हम text लिख के बनाएंगे, और इस button को हम लगा लेते हैं, सबसे आखिर में, तो इस तरीके से देखिए, हमने यहां पर ज बना चाहते हैं, तो आप इसको बड़ा भी बना सकते हैं, इस तरीके से, तो आप देख लेते हैं, कि यह जो form हमने यहां पर design किया है, यह हमारे form view में कैसा दिखाई देता है, तो आप देखेंगे, यह कुछ ऐसा दिखाई देखा, आपको form view में, अगर आपको लगता है, क जो भी option चाहते हैं, आपको जो सुविधान उसार लगे, आप उसको छोटा या बड़ा कर सकते हैं, यहां पर देखेंगे, कुछ कमिया और भी है, तो हम उसको यहां पर ठीक कर लेते हैं, तो इस तरीके से, आप अपनी table के लिए, यहां पर अपना manual form है, उसको बना सकते है यहां पर आप form को save जरूर कर दीजेगा, जब आप उसको save करेंगे, तो यहां पर नाम दे दीजे, तो हम यहां पर दे देते हैं table1, कॉमा करके इसको one कर देते हैं, और save कर देते हैं, तो आप देखेंगे, यहां पर दो चीज़ आपको दिखाए देंगे, office data हो गया, और table1 के नाम से हमने यहां पर form बना लिया, तो आप देखेंगे, यहां पर देखेंगे, यहां पर नाम कर सकते हैं, किसी का भी देखें इस तरीके से, और last name, तो जैसे जैसे आप करेंगे, वैसे आप अगले box में चलते चले जाएंगे, यहां पर आपको phone number टाइप करना है, और इसके बाद में जो photo वाला box दिया गया है, हमने attachment के लिए उस पर double click करना है, और आप यहां से किसी भी photo को आराम से attach कर सकते हैं, आप देखें में photo attach करके देखा देते हैं, यह देखें यह photo attach हो गया, ऐसे होगे कर दीजे, तो यह आपको यहां पर form में दिखाई देने लग इस तरीके से यह photo आ जाएगा, तो जिन लोगों को अपने school का या किसी भी office का data बनाना है with photo, जैसे बहुत से लोग होते हैं, जिनको अपने school के जितने बच्चे हैं, उन सबका data तयार करना है, identity card तयार करना है, या उनका database manage करना है, तो वो इस तरीके से उसको manage कर सकते हैं, यहां पर देखेंगे, यह button आपकी अच्छे से working कर रहे हैं, यहां पर यह हमने button बनाया था, first record के लिए, यह button बनाया था, last record के लिए, यह दो button बनाये थे हमने, previous और next record करने के लिए, तो इस तरीके से आप अपना एक manual form design कर सकते हैं, आप इसके ऊपर कुछ भी लिख सकते ह आप form के लिए यहां पर जो layout view में अगर आप चले जाएंगे और इस पर click करेंगे, तो यहां पर आपको बहुत सारी themes भी form के लिए मिल जाएंगी, यह सारी जो theme है, यह form design करने के लिए हैं, आप किसी भी theme को select कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छी लगे, तो आप उसे form को अ आप एक साथ select करके उन सभी का font चेंज कर सकते हैं, तो यह सिर्फ जो आप यहां पर जो font चेंज करेंगे, वो आपको सिर्फ इस form पर ही दिखाए देगा, आपकी table में नहीं जाएगा, तो यहां पर अब तक जो data है, वो हमने कुल जो 7 या 8 data हमने यहां पर enter की हैं, और वो ह यहां पर आपको दिखाई देगा एक report का option, report में आपको report, label, blank report, report bizarre और report design जैसे option यहां पर दिखाई देगे, तो पहले जो report का button है, उस पर click करके देख लेते हैं, तो इस पर click करते ही, आपकी एक basic report तयार हो जाएगी, लेकिन जैसे कि हमने पहले पिछले वीडियो में बताय करते हैं, और उसमें क्या क्या चीज़े होती हैं, यह हम देख लेते हैं, तो manual report तयार करने के लिए आपको फिर से वहीं पर जाना होगा, इसे हम close कर देते हैं, manual report तयार करने के लिए आपको जाना होगा, create के button पर आप यहां पर जाएंगे report wizard पर, तो wizard एक अच्छा तरीका ह होता है, form और report तयार करने के लिए, यहां पर आपको बहुत सारे option मिल जाते हैं, तो बिना देर की, हम wizard को open कर लेते हैं, तो सबसे पहले आप से table और query मांगेगा, कि आप किस table या किस query से, यहां पर report जनेरेट करने वाले हैं, तो हमने query अभी आपको बताई नहीं है, सिर्फ table के बारे में जनकारी दी है, और सिर्फ एक ही table हमने यहां पर बनाई है, तो आपको कुछ ज्यादा select नहीं करना बड़ेगा, अगर आपने एक से ज्यादा table बनाई है, तो आप इस drop down menu को click करके वो table select कर सकते हैं, इसके बाद में जो table में available field होंगे, उनकी list आपको यहां पर नीचे दिया गया है, आप उसे नल हैं, क्योंकि यह report में ठीक तरीके से आपको दिखाई नहीं देगा, तो यहां पर हम फोटो के बल अकिला ले देते हैं, बागी इन जो field है, इनको हम छोड़ देते हैं, और इसको next करते हैं, next करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से एक page का preview दिखाई देगा, और आपके सभी fields आपको यहां पर दिखाई देंगे, अब यहां पर आपको एक option मिलेगा, priority का, priority क्या है, कि जैसे हम Excel में short करा देते थे data, उस तरीके से यह priority का option है, अगर आप नेम से data को priority देंगे, तो सबसे पहले नाम आएगा, और नाम के अधर पर देख लेते हैं, यहां पर हम city को select करते हैं, और इस बेटन को click करते हैं, तो आप देखेंगे, जो city है, वो ऊपर आ गई है, और बागी सारा जो data है, आपका जो record है, वो नीचे आ गया है, इसको next कीजिए, अब यहां पर ascending और descending का भी option दिया गया है, तो ascending, descending के लिए हम id को select कर लेते हैं, आप नाम को भी ले सकते हैं, last name को भी ले सकते हैं, जिसको चाहें आप उसको ले सकते हैं, अगर आप चाहते हैं, नाम को लेना तो आप नाम भी ले सकते हैं, तो यह ए to z लगा दिया जाएंगे, तो यहां पर चार हमें option दिये गए है, ascending, descending के लिए, अगर आपके पास कोई ऐसा data है, जहाँ पर चार बार आपको data को short कराना हो, तो आप इस function का इस्तमाल कर सकते हैं, फिलाल हम name को ले लेते हैं, और इसे next करते हैं, इसके बाद यहाँ पर आ जाएगा report का layout आप कैसा रखेंगे, तो यहाँ पर step दे रखा है, block दे रखा है और outline दे add the field width, so all field fit on the page, तो यह एक तरीका है आपके सारे field को पेज पर fit करने का, अगर आप चाहते हैं कि यह page पर जो आपके फील्ड जो आपकी report generator फिट हो, तो आप इसको select कर लिजे, और आप इसे छोड़ दीजे, तो इसको select कर लेते हैं, उसके बाद next करते हैं, यहाँ पर आप आपके पेज की style है, यानि कि आपका जो title color है, वो कैसा होना चाहिए, आपका page का background कैसा होना चाहिए, और चीजें कैसी होनी चाहिए, तो उनको आप यहाँ से select कर सकते हैं, तो हम कोई भी एक style ले लेते हैं हमने page के लिए, तो यहाँ से यह यह style select कर लिए, इसे next करेंगे आ तो यहाँ पर आपको दो option दिखाए देंगे, एक तो preview का और एक modify करने का, तो सबसे बहले हम preview ही check कर लेते हैं, यहाँ पर report को आप नाम दे सकते हैं, तो office data ठीक है, अगर आप कुछ और देना चाहते हैं, तो इसको यहाँ से बदल कर दे सकते हैं, तो इसके बाद से finish कर दी दिया है, लेकिन अभी भी यह report ठीक तरीक से दिखाई नहीं दे रही है, तो इसके लिए इस report में हम थोड़ा सा design में शंशोधन करेंगे, और इसके लिए जाएंगे design view में, तो design view में जाने के लिए आप यहाँ पर इस पर click करेंगे report के icon पर और यहाँ से चले जाएंगे आ कुछ दिक्कत आये, आप देखेंगे कि city ठीक से दिखाई नहीं दे रही है, तो city के column ता उसको थोड़ा सा चोड़ा कर लेते हैं, और यहाँ पर आप देखेंगे कि name है, name को थोड़ा सा चोटा कर लीजिए, last name को भी अप चोटा कर सकते हैं, id अगर आप चाते हैं कि पहले दिखाई दे तो आप ID को उठा कर आगे रख सकते हैं तो ID आपको पहले दिखाई देगी, फिर last name दिखाई देगा, फिर address दिखाई देगा, address को भी आप थोड़ा सा छोटा कर लगए, mobile number को थोड़ा आप बढ़ा कर सकते हैं, इसके बाद email ID दे रखी है, तो email ID को भी आप बढ़ा कर सकते हैं, तो जैसे आपने column में record feed किया है, उसे साब से आप अपने columns को छोटा और बढ़ा कर सकते हैं, और अपनी report में दिखा सकते हैं, यह सब करने के बाद में, आपको सिंपल जाना है, प्रिंट प्रिव्यू पर, हमने जिस तरीके से रिपोर्ट लगाई थी, हमने city को प्राइविटी दी थी, आप देखेंगे, आप city पूरे दिखाई दे रहा है, उसके बाद आप देखेंगे, आइडी आ गया है, उसके बाद नाइम आ गया है, लास्ट नाइम आ गया है, उसके बाद एड्रेस आ गया है, और इसके बाद mobile number है और email ID है, इसमें भी आप संशोधन कर सकते हैं, दोबा को भी आप center में ले जा सकते हैं, थोड़ा बोल्ट कर दीजे, इसको आप font अगर बढ़ा करना चाहें, तो font आप बढ़ा कर सकते हैं, देखेंगे, ले आउट व्यू में आप बहुत सारा काम कर सकते हैं, यह आपको बढ़र डिपेंड करता है कि आप किस तरीक से ले आउट ताकि सभी mobile number दिखाई देने लग जाएं, तो इस तरीके से आप अपनी report को बहतर तरीके से बना सकते हैं, तो आप यह जो report बन गही है, इसके लिए form पर बटन कैसे create किया जाए, इस report को प्रेंट निकाल सकें, इसा आप कैसे कर सकते हैं, सिर्फ form पर जाकर, यह भी हम सीख इसको बन गर लेते हैं, और दोबारा खुल लेते हैं अपने table को, यहां पर आपको दिखाई देगा, डिटा आपने फीड किया है, रिकॉर्ड का बटन यहां पर है, सारी चीज़े हैं, इसको दोबारा से हम डिजाइन व्यू में जाते हैं, और यहां पर आपको फिर से वह अफिस डाटा, सिंपल एक ही रिपोर्ट हमने बनाई है, अगर जादा रिपोर्ट होती तो आप उसको सेलेक कर सकते थे, इसके बाद इसको next कीजिए, यहां पर वही जो image का option दे रखा है, और text का option है, आप दोनों को ले सकते हैं, किसी को भी, तो हम यहां पर text को सेलेक करते है, उसके रिपोर्ट कैसे प्रेंट होगी, या फिर आप यहां पर प्रेंट भी कर सकते हैं, देखिए, प्रिव्यू की जगे हमने आप प्रेंट रिपोर्ट लिख दिया है, और यहां से इसको हमने सेव कर दिया, अब आप दुबारा जाएंगे, फॉर्म व्यू पर, तो आप यहां पर देखेंगे, जो और बटन थे, उसके साथ में आपको प्रेंट रिपोर्ट का भी बटन डिस्प्ले होने लग जाएगा, इस पर क्लिक कीजिए, और आप देखेंगे, जो रिपोर्ट हमने वहां पर बनाई थी, वह यहां पर ओपन हो गई है, अब इसको प्र और यहां पर रिपोर्ट जणिट कर सकते हैं, आगे की वीडियो में हम थोदासा एडवांस चलेंगे, और आशा है आपको यह तीन चीज़ा समझ में आ गये होगी, कि हम टेबल का इसे बनाते हैं, उसके लिए फॉर्म का से तयार करते हैं, और रिपोर्ट का बनाते है और जो form है उस पर button कैसे बनाते हैं? Query होता क्या है? Query जो table है और report के बीच का एक filter होता है. यानि आपने अगर table में अपनी में 10 field select किये हैं या 20 field बनाए हैं और आप एक ऐसी report generate करना चाहते हैं जिसमेंसे वो 10 मेंसे 3 field ही आए या उसमें कोई एकसा filter लगा दिया जाए जिसमेंसे आपको city wise आप किसी report को generate करना चाहते हैं यानि आप एक ऐसी report बनाना चाहते हैं जहांपर किबल आगरा शहर के ही लोगों को display किया जाए या किबल A-NAM वाले लोगों को display किया जाए तो आप वो query लगा कर बना सकते हैं इसकलाबा और भी बहुत तरीके की query होती है तो आज जो हम बनाना सीखेंगे वो query होगी parameter query और उस query से हम कैसे report generate करते हैं और उसका कैसे button हम अपने form पे लगाते हैं ये सारी चीज़ आज के वीडियो में हम सीखेंगे तो query बनाने के लिए सबसे पहले हम जाएंगे create के button पर और यहां पर आप सबसे अच्छा ये तरीका रहेगा कि आप query wizard को select करें तो यहां पर query wizard पर चले जाएगे जब आप यहां पर query wizard को select करेंगे तो आपको यहां पर कई तरीकी की query दिखाई देंगी जिसमें cross tab query wizard है, simple query wizard है, find duplicate query wizard है तो आप simple query wizard को select कर लीजिए और इसे ok कीजिए जब आप आगे चलेंगे तो यहां पर आपसे पूछा जाएगा कि आप किस table से query बनाना चाहते हैं तो axis में आप कैई सारी table भी बिना सकते हैं आपके 10 टेबल भी हो सकती है, 20 टेबल भी हो सकती है, तो यह आपको select करना होगा कि आप किस table के लिए query बनाना चाहते हैं तो जो main table होगी हम उसके लिए ही query बनाएंगे हम नहीं पर फिलाल एक table बनाई है, तो हम इसको select कर लेंगे table के field आपको नीचे दिखाई देंगे जो भी आपने ID लिया है, नाम लिया है, address लिया है, तो यहाँ पर आप उन fields को जो भी आप अपने report में लेना चाहते हैं, क्योरी के हिसाब से आप उन fields को ले सकते हैं, अगर आप आप चाहते हैं, सारे field आपके आपके रिपोर्ट में आएं, तो आप सभी fields को select कर लीजे, अन्यता यहाँ पर हम फोटो को छोड़ देते हैं, आप देखें, यहाँ पर फोटो है, हम दो उसको छोड़ दिया है, इसके बाद आप next करेंगे, और यहाँ पर आपको दिखाएगा detail और summary, तो हम यहाँ पर detail को select करेंगे, इसे next करेंगे, यहाँ पर open the query to view information का भी option है, लेकिन आप modify the query design पर चले जाएंगे, इसे finish करेंगे, तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का view दिखाए देगा, यहाँ पर आपके table का नाम आएगा, और आपके सभी fields जो उपर लिखे हुए हैं, वो आ जाएंगे, अब इस query को जब आप run कराएंगे, तब आपको result show होगा, run कराने का तरीका है, यहाँ पर आपको उपर यह जो mark दिखाए दे रहा है, इस पर click करके आप उसे run करा सकते हैं, जब आप इस query को run कराएंगे, तो जो आपने field वहाँ पर select किया है, क्योंकि हमने आप फोटो नहीं लिया था, तो वो नहीं आया है, अब इस query को थोड़ा सा और modify करके देख लेते हैं, अब यह बिल्कुल simple query है, हमने यहाँ पर कुछ field selection किये थे, जब एक बार में आप ऐसा करेंगे, तो कुछ इस तरीके से आपको result मिलेगा, अब इस query को थोड़ा सा हम और design कर लेते हैं, अब यहाँ पर हम अपने चुनिंदा fields को select कर सकते हैं, यानि हम चाहते हैं के रिपोर्ट में केवल दो ही field हमें नज़र आएं, एक तो नाम और दूसरा address, तो बाकी जो सारे field हैं आप उनके से tick को हटा दीजिए, आप देखे हमने last name से tick हटा दिया है, address से अटा दिया है, phone number से और email ID से, अब हमें क्या दिखाए देगा, केवल नाम और city, अब जब इस query को आप run कराएंगे, तो आपको report में सिर्फ यही दोनों चीज़ें दिखाए देंगी, यहाँ से report बनाते समय आप इसको short भी करा सकते हैं, short A to Z और short Z to A, इस तरीके से आप short करा सकते हैं, अभी हम report generate नहीं कर रहे हैं, हम केवल query का अभ्यास कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर अभी table ही दिखाए देगी, जब हम इस query से report generate करेंगे, तो यह जो सारे field हैं, यह जो दो field हमने query में select किये हैं, यह आपको report में दिखाए देंगे, तो हम दुबारा से query को modify कर लेते हैं, आप query पर right click करेंगे और design view पर चले जाएंगे, अब यहाँ पर हम चाहते हैं कि हम city का नाम enter करें, और उसके बाद उसी city का result हमें दिखाए दे, तो हम यहाँ पर parameter लगाएंगे, जो जिस field पर हमने tick लगा रखा है, उस field के नीचे आप criteria के option में जाएंगे, और यहाँ पर अपने keyboard से simple एक bracket लगाएंगे, और यहाँ पर type कर देंगे, enter city, bracket को close कर देंगे, और इसके बाद जब हम query को run कराएंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर enter parameter value हम से पूछी जाएगी, यानि city का नाम पूछा जाएगा, अब आप यहाँ पर city का नाम डालिए, जो भी city आपने field कर रखी है, और इसे OK कीजिए, आप देखेंगे, जो के आगरा city है, उसी का result हमें show कराया जाएगा, और result में वो field होंगे, जिनको हमने select कर रखा है, तो आप एक बाद फिर से देख लीजिए, यहाँ पर हम design view में गए, आप देखेंगे, यहाँ पर हमने name के field पे tick लगा रखी है, और city के field में हमने criteria डाला है, enter city का, इस query को हम कहते हैं parameter query, अब आप चाहते हैं कि नाम और city के साथ में email id भी show हो, लेकिन city को enter करने के बाद में, तो आप email id को भी select कर सकते हैं, और इसके बाद आपको फिर से query run करानी होगी, और यहाँ पर डालना होगा city का नाम, आप देखेंगे हमने दुबारा से city डाली, आप देखेंगे city के साथ में email id को भी यहाँ बर show किया जा रहा है, अब एक query हम और लगाना सीख लेते हैं, आप देखेंगे हमने city से criteria को हटा दिया, और हमने name पर एक criteria लगाया है, हम चाहते हैं कि जिन नामों का अक्षर A से शुरू हो, केवल वही नाम दिखाई देखेंगे, तो हम यहाँ पर type करेंगे A और इसके उपर एक star लगा देंगे, और इसके बाद इस query को run कराएंगे, आप देखेंगे A letter से शुरू होने वाले जो नाम है, तो इस तरीके से आप parameter query को run करा सकते हैं, तो यह तो हुआ query का बनाना, अब query से report कैसे बनाते हैं, तो report बनाने के लिए हम इस query को save करना होगा, तो हम दोबारा से city के लिए, यहाँ पर criteria बना देते हैं, और इसको bracket को close कर देते हैं, तो यहाँ से जब आप इसे close करेंगे, तो यहाँ से save करने के लिए पुछेगा, तो यहाँ से yes कर दीजिए, और आप देखें कि यह query है, यह office data के नाम से यहाँ पर save हो जाएगा, अब बनाते हैं, इस query के लिए report, आप देखेंगे, एक report हमने पहले भी यहाँ पर बनाई हुई है, जो office data की है, जिसमें कोई query नहीं लगी है, यहाँ पर city wise हमने इनको लगाया हुआ है, और हमारे जितने भी field हैं, जितने भी record हैं, यहाँ पर display हो रहे हैं, लेकिन इस report में केवल वही field डिस्पले होंगे, जिनकी city हम enter कर देंगे, यानि city wise, तो report बनाने के लिए आपको create पर जाना होगा, और यहाँ पर आप select करेंगे report wizard, report wizard में जब आप जाएंगे, तो आपके यहाँ पर table और query का option मिलेगा, तो simple हमें query लेनी है, तो हमें कोई priority नहीं देनी है, आप फिर से next करेंगे, ascending, descending के लिए आप name ले सकते हैं, और यहाँ पर आप जो भी layout select करना चाहें, उसको select कर लीजे, तो इसे next करते हैं, उसके बाद आपको अपने report का layout select करना होगा, तो हम वो भी ले लेते हैं यहाँ से, हम access 2007 का report layout select कर लेते हैं से, आप next करेंगे, और preview the report के option पर जाएंगे, जब आप finish करेंगे, तो आप से यहाँ पर पूछा जाएगा enter the city, तो आप जिस भी city को चाहें यहाँ पर enter कर सकते हैं, और okay करने के बाद में आपको कुछ इस तरीकी की report, यहाँ पर दिखाई देगी, आप देखेंगे, यहाँ पर सिर्फ आग्रा वाले ही लोगों को display किया जाएगा, इस query का नाम यहाँ पर दिया गया है, office data query, और पिछले वीडियो में हमने आपको report को भी design करना बताया है, तो आप report को पिछले वीडियो देखके, बटन को select करेंगे, तो यहाँ पर हम इस button को create करेंगे, और जब आप button को यहाँ पर बना देंगे, तो आपको यहाँ पर option दिखाई देगा, report operation, इस पर आप चले जाएंगे, और preview report को यहाँ से select कर लेंगे, इसके बाद next करेंगे, आपने अमीद दौनों अपनी report बनाई थी, वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगी, तो query वाली report को हम select कर लेते हैं, और यहाँ से next करते हैं, वही आपको button का option देखाई देगा, या तो आपको यहाँ पर text का option देखाई देगा, आप देखेंगे कि हमने यहाँ पर type कर दिया है report by city, इसे आप next कर देंगे और यहाँ से finish करेंगे, तो यहाँ पर हमारे पास दो button हो गए, एक है print report का, जो कि सीदे सीदे हमारे सभी records को print कर देगा, और एक button हो गए हमारे पास, उस report के लिए है, इसके बाद आपको जाना है form view पर, तो form आपको इस तरीके से दिखाई देगा, आप जिस भी report को print करना चाहते हैं, आप print report पर जाना चाहते हैं, तो उस पर click कर दीजे, आपके जितने भी record हैं, वो आपको यहाँ पर दिखाए देंगे, और इसके बाद जब आप query वाले बटन पर click करेंगे, तो आप से पूछा जाएगा, enter city, तो आप यहाँ पर city type कर दीजे, और यहाँ से ok करेंगे, तो आपको जो query आपने लगाई थी, report बनाने के लिए, वो report आपको यहाँ पर generate हो जाएगी, तो यह है Microsoft Office 2007 के package के साथ में आई हुई Publisher 2007 app, तो जब पहली बार आप Publisher app को open करेंगे, तो जिसका user interface है, वो आपको इस तरह का दिखाई देगा, Publisher app, क्यों ज़रूरत पड़ी हैं इस app की, असल में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, जिनको हम Microsoft, MS Word में या Excel में या PowerPoint में नहीं तयार कर सकते हैं, जैसे कि business card, calendar, email के templates, greeting cards, visiting cards, या आपको जो label print करने हों वो, और वो जो सारी चीज़ें हैं, वो आप यहाँ पर mintों में तयार कर सकते हैं, यह जो काम था पहले हम किया करते थे, page maker में या coral draw में, तो उन सभी का समाधान हैं, जो आपके office की चोटी चोटी चीज़ें हैं, उनको आप यहाँ पर तयार कर सकते हैं, और बहुत ही आसानी के साथ हैं, तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर कुछ templates दिखाना चाहूँगा, कि यहाँ पर आप क्या-क्या तयार कर सकते हैं, business card, designed paper, email, envelope, greeting card, mailing label, media label, name tags और ऐसी धेर सारी चीज़ें जो आपके office में काम आती हैं, और यह आप बहुत आसानी से इनको custom made कर सकते हैं, यानि जैसा आप बनाना चाहें, वैसा बना सकते हैं, यहाँ पर सबसे उपर advertisement का option दिया गया है, जैसे आप इस पर tick करेंगे, तो आपको advertisement के कुछ classic templates उपर मिल जाएंगे, और एक बार में ही click करके, तो simple आप black and white और color add यहाँ पर बना सकते हैं, या वैसे ही आप print out करके, किसी को भी print करके दीवार पर चिपका सकते हैं, अपनी यहाँ पर जैसे आपको लगाना हो, तो यहाँ पर देखिए कई तरीके के add templates यहाँ पर दिये गए हैं, इसके बाद यहाँ पर award certificates दिये गए हैं Certificate एक बहुत महतपूर्ण चीज होती है, अगर आपका एक computer center है और आपको अपने students को Certificate देना है, तो आप simple एक click में यहाँ से Certificate तयार कर सकते हैं, यहाँ पर आप देखिए कितने सारे Certificate के template दिये गए हैं, जिन पर केबल एक click करने के बाद आपको नाम, पता और आप मुझे जो banner है, वो बहुत अच्छा लगता है, अगर आपको भी banner बनाना है, यानि एक चीज में आपको बता देता हूँ, जैसे एक film का poster होता है, और वो कई टुकणों से मिलके तयार होता है, वैसे ही यहाँ पर जो banner है, वो आपके कई सारे A4 page से मिलके तयार हो सकता ह यानि आप अपने printer से ही एक 10 by 8 फिट का भी एक जो banner है, वो तयार कर सकते हैं, यहाँ पर आप देखें कि फिलाल में यह जो banner है, अगर मैंने click कर दिया है इस पर, तो जो banner है वो आपको simple plain दिख रहा होगा, लेकिन यहाँ पर जब मैं इसके print preview पर जाओंगा, देखें, print preview प पर click करूँगा, तो आपको यहाँ पर कई सारे टुकडे मिलेंगे, और यह जो टुकडे हैं, वो कई pages है, तो यह जो banner है, वो अलग अलग page पर, यानि एक, दो, तीन, चार, पांच, छे page पर print होगा, और print निकलने के बाद आप इनको जोड दीजीए, जोड के जहां भी लगा सकते हैं, तो यह मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैंने कई सारे banner एक बार print किये थे, और अपने center में लगाए थे, तो मुझे यह खास तोर पर बहुत अच्छा लगता है, बैनर के बाद में यहाँ पर आ जाता है, ब्रोशर, यानि अगर आपका कोई institute है, आपका क कोई hotel है, आपका कोई business है, और आपका कोई product आप ऐसा कोई launch कर रहे हैं, जिसके लिए आपको ब्रोशर तयार कराना हो, तो आप यहाँ पर simple एक click में वो तयार कर सकते हैं, और इसके लिए यहाँ पर धेर सारे template दिये गए है, आप देखें कि ऊपर से नीचे scroll करके, धेर सार template है, इसके बाद यहाँ पर business card दिये गए है, visiting card, business card, यह अगर आप यहाँ पर print करना चाहें, तो वो भी कर सकते हैं, business form दिये गए है, form बनाने के लिए आपको MS Word में काफी सारी महनत करनी पड़ेगी, लेकिन यहाँ पर आप एक बार में ही, जो time billing form है, weekly report है, statement है, purchase order है, invoice है, inventory list है, fax order है, यह सारे यहाँ पर आप तयार कर सकते हैं, इसी तरह से यहाँ पर calendar दिया गया है, catalog दिया गया है, email के यहाँ पर email के लिए यहाँ पर धेर सारे template दिये गया है, देखिए मैं email का एक template आपको दिखा देता हूँ, और आपको mail बेजना हो किसी को professionally तो आप यहाँ पर वो भी तयार कर सकते हैं, देखिए, यहाँ पर email करने के लिए एक बहतरीन template दिया गया है, यह सारे मैं आपको आगे आने वाले वीडियो में बताऊंगा, इसमें मैं आपको पूरा इसका introduction दे दूँगा, जिससे आपको समझ में आ जा गए publisher कितने काम की चीज है, अब इसके बाद में आप चलेंगे, तो नीचे यहाँ पर envelope प्रिंट करने के लिए option है, gift certificate के लिए option है, greeting card बनाने के लिए यहाँ पर option है, अगर छोटी सी कोई घर में party है, बड़े party है, कोई छोटा सा program है, तो यहाँ पर आप greeting card बना सकते हैं, thank you card बना सकते हैं, इसके बाद में यहाँ पर आपके MS Word के कुछ templates दिये गए है, page के, एक बार में ही आप MS Word का template है वो तयार कर सकते हैं, यहाँ पर आगर आप देखेंगे, corner में तो यहाँ पर कुछ settings दी गई है, यहाँ पर आप two side, जो pointed page है, वो तयार कर सकते हैं, जो पेज maker में तयार करते थे, यहाँ पर invitation card दिया गया है, label दिया गया है, आपका अगर कोई restaurant है, तो आप उसके लिए menu यहाँ पर बना सकते हैं, एक साथ में कई सारी चीज़ गई हो, सबसे जरूरी चीज़ अगर आप पढ़ने वाले बच्चे हैं, job के लिए आप apply कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप चुटकियों में resume resume के लिए भी templates दिये गए हैं, तो बहुत useful option है MS Publisher, यहाँ से आप धेर सारे काम कर सकते हैं, चुटकियों में धेर सारे templates हैं, आपको बहुत ज़्यादा महनत नहीं करनी है, तो चलिए मैं यहाँ पर आपको एक certificate तयार करके दिखा देता हूँ, certificate template पर हम click करेंगे, और यहा बाला कर लेते हैं, जिस पर लिखा है great idea, तो यहाँ पर हम इस पर double click करेंगे, और यह जो certificate है आप हमारे सामने आ जाएगा, और देखें यहाँ पर हमारे कुछ नहीं करना है, आपका जो भी award का नाम हो, जैसे यहाँ पर आप उपर उसको नाम बदल सकते हैं, यहाँ पर मैं आपका कोई business name है, तो आप वो यहाँ पर डाल सकते हैं, signature कर दीजे, और बस print out कर दीजे, organization वाला जो आपका logo दिया गया है, आप चाहें तो उसको logo को भी बदल सकते हैं, तो यहाँ पर भी mybigguide.com लिख देता हूँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप किसी भी logo को क्लिक करके change कर सकते हैं, जैसे यह है, इसको आप डबल क्लिक करें, यहाँ पर यह clip art का option भी है, जो MS Word में भी था, तो यहाँ पर हम लगा देते हैं, computer, search करते हैं, इसको go करते हैं, यहाँ पर देखिए, धेर सारी computer की जो clip art हैं, वो आपके सामने आ जाएंगी, जैसे यह आ गया, यह आ गया, यह आ गया, और कोई भी अगर आपको यहाँ पर लगाना है, तो बस double click कीजिए, और आपके जो logo है, वो तुरंट से change हो जाएगा, बहुत useful application है, इसको इस्तमाल कीजिए, और आप बताइए, कि यह application आपके क्या क्या काम आ सकती है, इसके बाद यहाँ पर अगर यहाँ पर हमको जाना है, निव पर जाना है, और यहाँ पर हम ले लेते हैं, blank page, जब आप blank लेंगे तो आपको यहाँ पर काफी सारे size मिलेंगे, जैसे A3, A4, आप इसको ले सकते हैं, A4 के लिए भी यहाँ पर दो option दिये गए हैं, landscape है, portrait है, तो landscape ले ले लेते हैं, और इस भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ my big guide, और इसको थोड़ा सा बढ़ा कर देता हूँ, आप देखे, यहाँ पर हमें option मिलता है font का, इसको हमने बढ़ा कर दिया, अब इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि page के लिए आपको यहाँ पर option मिलेगा, logo लगाने के लिए, यहाँ पर आपको color schemes मिलती है, अपने page के लिए, जो भी आप color template लेंगे, उसी के साब से आपका जो पूरा page है, वो बदल जाएगा, यहाँ पर font के लिए आपको schemes मिलती है, यहाँ पर आपको publications option मिलते है, text box हमने बना लिया है, इसके बाद आपको यहाँ table का भी option मिलता है, table पर जैसे आप click करेंगे, और ऐसे पकड़ के इसको खीचेंगे, तो आप यहाँ पर table भी बिना पाएंगे, यहाँ पर आपको simple number of row और number of column देने है, तो जितने number of row और number of column आप यहाँ पर डालेंगे, उसी साब से आप यहाँ पर table भी insert कर पाएंगे, और यहाँ से इसको आपको ok कर देना है, तो देखिए यहाँ पर आपने page पर word art भी insert कर दिया, यहाँ पर आपको वो सारी option मिलेंगे, जिनसे आप अपने page को, किसी certificate को, किसी resume को बड़े आसानी से तयार कर पाएंगे, तो मैं आपको personally बताता हूँ कि यहाँ पर आपको अगर quickly क कुछ तयार करना है, तो आप इसके जो templates हैं, उनको use करें, और इसके आगे की जो सारी चीज़ें होती हैं, वो मैं आपको अगले video में बताने वाला हूँ. तो Outlook को open करने के लिए आप अपने start button पर click कीजिए और यहाँ पर search में type कीजिए Outlook, तो जैसे ही आप out type करेंगे, आपको यहाँ पर सबसे उपर Microsoft Office Outlook दिखाई दे जाएगा, आपने जिस भी Office का version install कर रखा होगा उसके साथ में, इसको click करके हम यहाँ पर open कर लेते हैं, तो Outlook जब आप starting में open करेंगे तो वो कुछ इस तरीके से दिखाए देगा, तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि Outlook है क्या, Outlook एक email client है, यह आपके किसी भी mail server से, चाहे आपने Yahoo पे account बना रखा हो, चाहे Google पे account बना रखा हो, या Microsoft पे account बना रखा हो, यह एक email client की तरह काम करता है, और आप एक साथ इस से कई सारे email ID को connect कर सकते हैं, और बिना उन email ID को खोले, आप Outlook से email भेज सकते हैं, या तो receive कर सकते हैं, अब इस Outlook account को setup कैसे करते हैं, यह हम जान लेते हैं, यहाँ पर हम next करते हैं, यहाँ पे हमें Outlook से email account को configure कराना है, चाहे हमारा email account किसी भी site पर हो, ह उसके email server से Outlook को connect करना है, तो यहाँ से आप इसको yes कर दीजिए और यहाँ से next कीजिए, तो सबसे पहले यहाँ पर हमें एक option दिखाएदेगा, auto account setup का, यहाँ पर आपको नाम डालना है, यहाँ पर अपना email address डालना है, और यहाँ पर आपको दो बार अपना password एंटर करना है लेकिन इसके बाद में एक setup और दिया गया है, यहाँ पर manually configure server setting, इस पर click करके आप manually भी अपने account का setup कर सकते हैं, यहाँ से आप इसको click करेंगे और यहाँ से next करेंगे, तो यहाँ पर आपको तीन option और दिखाएगा, पहला internet email, दूसरा Microsoft Exchange और तीसरा others, अदर्स में आप अपन messages, तो यहाँ पर यह तीन शब्द दिये गए है, HTTP का मतलब है hypertext transfer protocol service, और POP का मतलब है post office protocol, और IMAP का मतलब है internet message access protocol, यहाँ पर यह तीनों protocols को follow करता है, protocol यानि नियम होते हैं, कुछ email servers के, और उसके बाद आपने email messages को आउटलूक पर access कर सकते हैं, तो यहाँ से इसको select कर name, उसके बाद email address, और यहाँ पर पूछ रहा है, account type, तो यहाँ पर account type में दिये गए है, POP3, IMAP और HTTP, तो यहाँ पर आपको जब आप Gmail से इसको connect करेंगे, तो यहाँ पर आपको ज़रूरत होगी IMAP account की, क्योंकि Gmail का जब हमने account check किया, तो वहाँ पर जो Gmail की services है, वो काम करती है, internet message access protocol पर, और उसके बाद डालना है, आपको Gmail का incoming server, और Gmail के outgoing mail server का नाम, तो हमने Gmail की websites को चेक किया, और वहाँ पर हमें मिला server client का नाम, तो Gmail का server का नाम भी, यहाँ से paste करेंगे, कुछ इस तरीके से, यहाँ पर हम डाल देंगे अपना नाम, इसके बाद हम अपना email address डालेंगे, और यहाँ पर हम इस्तमाल करेंगे अपना username, जो भी हमारा username होगा, अभी menu, और इसके बाद में आपको डालना है, आपर अपना password, तो यह सारी process होने के बाद में, आपको next करने से पहले एक चीज और करनी होगी, आपको खोलना होगा अपना Gmail account और वहाँ पर आपको कुछ settings करनी होगी, तो यहाँ पर यह हमारा Gmail account है, और यहाँ पर आपको जाना है setting पर, और यहाँ पर आप setting पर जब जाएंगे, तो आपको से आप इसको enable कर दीजिए और यहां से भी आप इसको enable कर दीजिए, आप इसके बाद इसको आप Outlook से जोड़ पाएंगे, इसके बाद इसके से safe change कीजिए, और safe change करने के बाद में, आप दुबारा से Outlook पर जाएंगे, और इसको यहां से next करते हैं, आप देखेंगे, जो network connection वो establish किया जा रहा है और जैसे ही आपका account configure कर लिया जाएगा आप देखिए यहाँ पर congratulations का message आजएगा आप यहाँ से finish कीजिए और उसके बाद outlook कुछ समय लेगा आपके सभी emails को अपने इस outlook account में sync करने के लिए तो यहाँ पर कुछ समय आपको wait करना होगा यहाँ पर देखे outlook open हो गया है और आपके जो सभी email थे जो आपके email ID में attached थे वो सभी emails जो है outlook के account पर sync किया जा रहे हैं धीरी-धीरी करके यह जो सभी email आप देखेंगे यहाँ पर हमारा account है और यहाँ पर जो सभी email है वो आपके धीरे-धीरे करके कुछ समय बाद यहाँ पर sync कर लिए जाएंगे और आपको display होने लग जाएंगे तो अभी emails को sync होने में कुछ समय भी लग सकता है तो सबसे पहले यहाँ सीख लिएते हैं कि आप outlook में क्या-क्या कर सकते हैं तो जब आप new पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको email message पर जाना है तो यहाँ पर two में इस तरीकी से आप Gmail में किसी का email address टाइप करते हैं वहाँ पर उनका email address टाइप करना है और यहाँ पर subject लिखना है और यहाँ पर आपको type कर देना है अपना message message टाइप करने के लिए आपको यहाँ पर SMS word में सारे option दिखाई देते हैं editing के तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा text यहाँ पर आपको font size और उसी तरीके से सारे option यहाँ पर आपको दिखाई देने लग जाएंगे यहाँ से आप कोई भी file अपने email के साथ में attach करके उनको बेश सकते हैं तो यहाँ से आप बना सकते हैं अपने email के लिए signature इसके साथ में यहाँ पर आप अपने email के साथ में कोई picture, clip art shape, smart shape या chart भी वहाँ से connect कर सकते हैं तो यहाँ पर word के सब भी options दिए गए हैं यहाँ पर आप और भी तरीके से अपनी email को format कर सकते हैं यहाँ पर काफी साथ option दिए गए हैं आपकी email को पूरी तरीके साजाने के लिए जब आपका email तयार हो जाए तो simple आपको send button पर click करना है और आपका mail उस विक्ति पास भेज दिया जाएगा जहाँ उसको आप भेजना चाहते हैं और इस email ID पर आने वाले सब ही जो mail है वो आपको यहाँ पर inbox में दिखाई देंगे यहाँ पर एक inbox भी दिया गया है अब यह पूरी तरीक से sync नहीं हुआ है और जैसे यहाँ पर सारे emails आजाएंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई देने लग जाए गया तो यह तो हो गया mail का section और mail के section के बाद यहाँ पर एक चीज़ और भी दी गई है यह है calendar तो outlook box में आप अपने जो daily के task हैं जो to do हैं वो आप यहाँ पर save कर सकते हैं और वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा day wise, week wise और month wise तो यहाँ पर हम किसी दिन में कोई एक task save करके देखते हैं तो यहाँ पर अगले Sunday को जैसे हमें अपना reminder लगाना है तो यहाँ पर हम Sunday वाले दिन यहाँ पर हम double click करेंगे और double click करने के बाद में हम यहाँ पर डालेंगे सग्जेक तो यह हमें याद दिला देगा कि हमें Sunday live करना है और start time क्या रखेंगे तो start time हम रखेंगे 14 तारिक से 14 तारिक तो यह जो event रहेगा वो रहेगा 10 बजे से 11 बजे तक का तो यहाँ पर इस तरीके से हमें एक reminder बना सकते हैं और यहाँ पर हम इसे कर सकते हैं save और save करने के बाद में आप देखेंगे कि 14 तारिक में यह जो reminder है यहाँ मेल पर भी remind करा दिया जाएगा कि आपको 14 तारिक को यह काम करना है इसके बाद में यहाँ पर आता है contact का option और यहाँ पर आप सेव कर सकते हैं अपने सभी context को बड़े ही अच्छे तरीके से तो यहाँ पर जाना है आपको new पर और new पर जाने के बाद में आपको यहाँ पर काफी सारे detail एंटर करने के लिए option मिलेंगे यहाँ पर मिलेगा name का option, company, job title, email id और business के जो भी phone number है और भी जो कुछ detail है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं तो यह हम बना के देख लेते हैं तो जैसे कि आप यहाँ पर नाम डालेंगे तो आप देखेंगे इस तरीके से यहाँ पर एक visiting card type बनने को त्यार हो जाएगा यहाँ पर डाल दीजे, mister, middle name, कोई नहीं है अगर एक से ज़्यादा लोग हों तो आप यहाँ पर फस्स टेकिन थर्ड लगा सकते हैं अगर नहीं है तो इसे ओके छोड़ दीजे तो यहाँ पर देखेंगे आप नाम आ गया है और नाम जो है जो फाइल बनेगी वो कुछ इस तरीके से बनेगी पहले सरनेम आएगा और फिर नाम आएगा अगर आप चाहते हैं कि पहले नाम और फिर सरनेम आएगा तो आप यहाँ से इसको select कर सकते हैं यहाँ से आप उस व्यक्ति अगर आपका फोटो हो तो वह आप यहाँ से लगा सकते हैं उसके बाद आप उनका email ID यहाँ पर type कर सकते हैं तो देखिए यहाँ पर email address type हो गया है अगर आपके पास कोई number है वह number भी आप यहाँ पर type कर सकते हैं तो अभी फिलाल हम कोई भी number यहाँ पर डाल देते हैं और देखिए जब आप यह सारी information यहाँ पर feed कर देंगे तो यह उसका अभी area code भी मागेगा तो area code 91 आप यहाँ से ले लीजे और इसको ok कर दीजे तो आप देखिए इसको यहाँ से ok करेंगे तो mobile number भी आपको यहाँ पर display होने लग जाएगा और यह mobile number दिखाएगा business का तो और इसको यहाँ से save कर दीजे तो आपके जो contacts में एक card यहाँ पर save हो जाएगा और इस तरीके से आप इसको कई view में यहाँ से देख सकते हैं by category, by company, by location तो यह पूरी तरीके से अगर आपको कोई business है और आप उसको पूरी तरीके से manage करना चाहते हैं तो आप outlook से वहाँ पर manage option और आता है, अगर आप चाहते हैं अपने email account को outlook से disconnect करना तो आपको सिफ जाना है tool पर, यहाँ पर जाना है option पर, यहाँ आपको mail setup का option दिखाए देगा, यहाँ पर आपको दिखाए देगे email accounts यहाँ पर चले जाएए, अपने email account को select कीजे और यहाँ से इसको remove कर दीजे, ऐ आपको एक नया email account outlook से जोड़ना पड़ेगा, और उसके बाद ही आपके emails जो हैं यहाँ से sync हो पाएंगे, तो नया email account जोडने के लिए आपको दबारा से tools पर जाना होगा, option पर जाना होगा, यहाँ पर mail setup का option आपको दिखाए देगा, इसके बाद में आपको जाना होगा email accounts पर यहाँ पर आपको वही new का option दिखाए देगा, और new करने पर आप सेम उसी procedure से यहाँ पर अपने emails को अपने account से जोड़ सकते हैं, यहाँ फिर आप Google पर टाइप कीजिए, my big guide तो सबसे उपर mybigguide.com का result मिल जाएगा, learning zone दिया गया है, इसके अलावा internet, YouTube और printing के dips और टिक यहाँ पर अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, तो यहाँ पर हमने computer notes दिये हैं, जो सभी प्रकार की प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए बहुत उपियोगी होते हैं, बस इस पर आप click कीजेगा, और computer notes यहाँ पर open हो जाएंगे, यह बिल्कुल series wise दिये गए हैं, और यहा यहाँ पर हमने 50 से जादा online quiz दिये हैं, जिन से आप अपना computer ग्यान पर रख सकते हैं, तो यहाँ पर आपको दिखाए देगा, अनसुल जे प्रिशनों के आसान जवाब, जो अकसर करके आपकी दिमाग में आते होंगे, हमने dark internet के बारे में बताया है, blue whale game के बारे में बताय है, call drop क्या होता है, यह भी हमने बताया है, internet का मालिक कौन है, यह भी बताया है, वाइफाई या लाइफाई क्या होता है, तो अगर इस तरीके का कोई भी प्रिशन आपके दिमाग में है, तो आप यहाँ पर जाकर उसको search कर सकते हैं, आप देखें कि यह list बहुत लम्मी अब एक सो बतीस चीजों के बारे हमने आपर बताया हुआ है, तो यह एक सो बतीस आर्टिकल आपके बहुत कामाने वाले हैं,